इस Current Affairs Funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज की इस वीडियो सेशन में हम दिसंबर थर्ड वीक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs एक साथ कवर करने वाले हैं। जो भी एस्पिरेंट्स हमारे Daily Current Affairs नहीं देख पाए हैं वो इस वीडियो के थ्रू अपने थर्ड वीक ऑफ दिसंबर के Current Affairs एक साथ कवर कर सकते हैं। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो Current Affairs Funda का वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं। और अभी क्रिसमस ऑफर भी चल रहा है जिसमें आप केवल टू फोर्टी नाइन रुपीज़ में हमारी ये कोर्स ले सकते हैं, जिसकी वैलिडिटी वन ईयर तक की रहती है। और कोई भी आपका एग्ज़ाम हो, बैंकिंग, एसएससी या फिर स्टेट पीसीएस या फिर और भी कोई वन डे एग्ज़ाम होते हैं जहाँ पर भी जनरल अवेयरनेस या Current Affairs पूछे जाते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए हमारा PDF कंटेंट काफ़ी यूज़फुल होता है। ठीक है, तो अगर आपको ये कोर्स बाय करना चाहते हैं तो लिंक आपको फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे इस PDF कोर्स से संबंधित तो आप कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखेगा। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। Who will be conferred thirty third Vyas Samman? तैंतीसवें व्यास सम्मान से किसे सम्मानित किया जाएगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है पुष्पा भारती। आपको जानना चाहिए कि इस साल थर्टी थर्ड व्यास सम्मान, तैंतीसवां व्यास सम्मान जाने मानी हिंदी राइटर पुष्पा भारती को दिया जाएगा। आपको बता दें जो व्यास सम्मान है इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यानवे में के के बिरला फाउंडेशन द्वारा की गई थी और ये एनुअली दिया जाता है। जिसने भी कुछ आउटस्टैंडिंग वर्क लिखा हो हिंदी लिटरेचर में किसी भी इंडियन सिटीजन ने और वो पिछले दस साल में जो है पब्लिश हुआ हो तो उन्हें दिया जाता है। अगर हम मिस भारती की बात करें तो इनका इन्हें सेलेक्ट किया गया है इनका जो मेमोआ है यादें यादें और यादें, इसके लिए साथ ही इन्हें चार लाख रुपए का अमाउंट भी दिया जाएगा। Who has become the first woman medical officer in the Indian Army to be deployed on an operational post on the Siachen Glacier? Siachen Glacier पर ऑपरेशनल पोस्ट पर तैनात होने वाली भारतीय सेना की पहली महिला चिकित्सा अधिकारी कौन बन गई हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है फातिमा वसीम। आपको जानना चाहिए कि कैप्टन फातिमा वसीम ये फर्स्ट वुमेन मेडिकल ऑफिसर बन गई हैं इंडियन आर्मी में, जो कि सियाचिन ग्लेशियर पर ऑपरेशनल पोस्ट पर डिप्लॉय की गई हैं। सियाचिन ग्लेशियर आप सभी जानते हैं वर्ल्ड का हाईएस्ट बैटलफील्ड है और ये इन्फॉर्मेशन दी है फायर एंड फ्यूरी कॉप्स ने। और ये दूसरी मेडिकल ऑफिसर होंगी जो सियाचिन ग्लेशियर पर डिप्लॉय की गई हैं। इनसे पहले हमने देखा था कैप्टन गीतिका कौल, ये फर्स्ट वुमेन मेडिकल ऑफिसर बनी थी इंडियन आर्मी की, जो कि सियाचिन में डिप्लॉय की गई। तो दो नाम याद रखिएगा, गीतिका कौल और फातिमा वसीम।
The Prime Minister Narendra Modi inaugurated the Global Partnership on Artificial Intelligence GPI Summit in New Delhi. How many member countries are part of GPI? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में global partnership on artificial intelligence शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया। इसमें कितने सदस्य देश शामिल हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है 28। आपको जानना चाहिए कि भारत मंडपम न्यू दिल्ली में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने global partnership on artificial intelligence G PI जिसे बोलते हैं, इस समिट को इनोग्रेट किया है। आपको बता दें इसमें 29 मेंबर्स हैं। हमारा क्वेश्चन क्या है? कंट्रीज़, कितनी कंट्रीज़ हैं, ठीक है, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। टोटल मेंबर्स कितने हैं? 29। पर 29 मेंबर्स कैसे बने? 28 कंट्रीज़ प्लस यूरोपियन यूनियन। तो अगर केवल कंट्रीज़ पूछ रहे हैं तो 28 है, टोटल मेंबर 29 है। जैसे जी ट्वेंटी है ना, 19 कंट्रीज़ प्लस यूरोपियन यूनियन, इसी तरह से। आपको बता दें जो ये जी पाई है इसका मकसद है जो थ्योरी है और जो एक्चुअल प्रैक्टिस है एआई से संबंधित, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से संबंधित, ठीक है, उसके बीच में जो गैप है, ठीक है, उसको कम करना, मतलब कम करना मतलब कि थ्योरी को जो है प्रैक्टिकल में जो है अप्लाई करना। तो cutting edge research and applied activities जो है तैयार करना जो कि एआई से संबंधित हो। आपको बता दें 2024 में भारत इसका जो है अध्यक्ष है इस global partnership on artificial intelligence का। भारत इसका फाउंडिंग मेंबर रहा है, चाइना इसका मेंबर नहीं है, ये याद रखिएगा। और इसकी जो प्रीवियस समिट है वो 2022 में हुई थी ओसाका जापान में। पहली समिट कनाडा द्वारा होस्ट की गई थी 2020 में। इस पार्टनरशिप को प्रपोज किया गया था 2018 में हुई चवालीसवीं जी सेवन समिट के दौरान कनाडा एंड फ्रांस ने, और जून 2020 में इसको ऑफिशियली लॉन्च किया गया था। इसका सेक्रेटेरिएट OECD यानी कि organisation for economic cooperation and development के हेडक्वार्टर्स में ही लोकेटेड है, यानी कि पेरिस फ्रांस पर। और यूनेस्को ने साल 2020 में एज एन ऑब्जर्वर इसको जो है ज्वाइन किया। Where was the training launch of the short range ballistic missile Agni one conducted? कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि वन का प्रशिक्षण प्रक्षेपण कहाँ आयोजित किया गया? सही आंसर ऑप्शन सी है एपीजे अब्दुल कलाम आइलैंड, उड़ीसा। देखिए भारत ने successfully short range ballistic missile Agni one का जो है ट्रेनिंग लॉन्च सफलतापूर्वक लॉन्च किया है APJ Abdul Kalam island of the Odisha coast से, स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड के अंडर में। Agni one single stage solid fuelled missile है जिसकी रेंज 700 से 1200 किलोमीटर की है और 1000 केजी तक का पेलोड ये कैरी कर सकता है।
अग्नि मिसाइल्स देख लेते हैं, उनकी रेंज भी देख लेते हैं। अग्नि सेकंड 2000 किलोमीटर से ज़्यादा की रेंज है। अग्नि थर्ड 2500 किलोमीटर से ज़्यादा की रेंज है। अग्नि फोर 3500 किलोमीटर से ज़्यादा की इसकी रेंज है। अग्नि फाइव जो कि एक इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है, आईसीबीएम है और इसकी रेंज है 5000 किलोमीटर से ज़्यादा की। वहीं अग्नि प्राइम भी है जो कि टू स्टेज कैनिस्ट्राइज्ड मिसाइल है, अंडर डेवलपमेंट है। जून 2023 में इसको सक्सेसफुली फ्लाइट टेस्ट किया गया था। 1000 से 2000 किलोमीटर तक का जो है ये वारहेड जो है डिलीवर कर सकती है। Which community celebrates Hanukkah festival? Hanukkah उत्सव कौन सा समुदाय मनाता है? सही आंसर ऑप्शन ए है ज्यू। देखिए हनुका जो है जूइस मंथ होता है किसल्यू, इसके ट्वेंटी फिफ्थ डे को मनाया जाता है और आठ दिन तक ये चलता है। 2023 में सात दिसंबर से पंद्रह दिसंबर तक ये सेलिब्रेट किया गया। इसे फेस्टिवल ऑफ लाइट्स भी कहते हैं और जो भी इवेंट्स हुए हैं 2000 साल पहले उनको ये सेलिब्रेट करता है। आपको बता दें इस दिन एक मेनोरा, मेनोरा यानी कि नो ब्रांच वाला एक कैंडल स्टैंड टाइप का होता है, उसमें कैंडल लगी होती हैं, ठीक है, उसको भी जलाते हैं ये। Which state celebrate celebrates Shar Amartala Torgya festival every year? कौन सा राज्य हर वर्ष शार अमरतला तोरग्या उत्सव मनाता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है अरुणाचल प्रदेश। देखिए अरुणाचल प्रदेश चीफ मिनिस्टर पेमा खांडू, इन्होंने एनुअल शार अमरतला तोरग्या फेस्टिवल को अटेंड किया है। तेकसे सांगे चोईलोंग मोनेस्ट्री जो कि बलेमू में है, जो कि एक स्मॉल हैमलेट है अरुणाचल प्रदेश, आसाम और भूटान के जंक्शन पर, ट्राई जंक्शन पर। अरुणाचल प्रदेश की अगर हम बात करते हैं, कैपिटल ईटानगर है, गवर्नर है कैवल्य त्रिविक्रम परनायक। अदर फेस्टिवल्स देख लेते हैं जो अरुणाचल प्रदेश में मनाए जाते हैं। सियांग रिवर फेस्टिवल महत्वपूर्ण है, Ziro festival of music, Solung, Nyokum, Losar festival, Dree festival ये कई बार पूछा जाता है, Dree festival, Buri Boot, Loku and Shangkin. Ministry of Defence has entered into a collaboration with which institute for scholarship to ex serviceman. रक्षा मंत्रालय ने पूर्व सैनिकों को स्कॉलरशिप के लिए किस संस्थान के साथ सहयोग किया है? सही आंसर ऑप्शन डी है, सही आंसर ऑप्शन सी है इंडियन स्कूल ऑफ बिजनेस। देखिए department of ex serviceman welfare, ministry of defence, इन्होंने कोलेब्रेशन के लिए एक एमओयू साइन किया है Indian school of business ISB के साथ, ताकि जो मिलिट्री पर्सनल है जो दोबारा अपनी सिविलियन लाइफ में लौटना चाहते हैं रिटायरमेंट के बाद, उनको स्कॉलरशिप प्रोवाइड की जा सके। तो इस कोलेब्रेशन के तहत जो इंडियन स्कूल ऑफ बिजनेस है वो उन सभी पर्सनल को जो कि मैनेजमेंट से संबंधित प्रोग्राम करना चाहते हैं, पोस्ट ग्रेजुएट करना चाहते हैं, उनकी जो ट्यूशन फ़ी है उसमें फिफ्टी परसेंट जो है वेवर करेगा, पचास प्रतिशत जो है की छूट देगा।
Who inaugurated 59th Fertilizer Association of India annual seminar 2023? उनसठवें फर्टिलाइजर एसोसिएशन ऑफ इंडिया वार्षिक सेमिनार 2023 का उद्घाटन किसने किया? सही आंसर ऑप्शन सी है मानसुख मांडविया। देखिए डॉक्टर मानसुख मांडविया जो कि union minister of chemicals and fertilizers and health and family welfare हैं, इन्होंने fifty ninth fertilizer association of India annual seminar 2023 को इनोग्रेट किया है न्यू दिल्ली में। आपको बता दें फर्टिलाइजर्स किस तरह के होते हैं। देखिए प्राइमरी फर्टिलाइजर्स में नाइट्रोजन होता है और फॉस्फोरस एंड पोटेशियम। यदि हम नाइट्रोजनियस फर्टिलाइज़र की बात करें इसमें यूरिया आता है। फॉस्फेटिक फर्टिलाइजर्स की बात करें इसमें डाई एमोनियम फॉस्फेट आता है। पोटेशिक फर्टिलाइजर्स की बात करें तो इसमें मोरिएट ऑफ पोटाश फर्टिलाइजर्स आते हैं। सेकेंडरी फर्टिलाइजर्स भी होते हैं, कैल्शियम, मैग्नीशियम, सल्फर। कुछ माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की अगर हम बात करें तो जिंक, आयरन, बोरॉन, क्लोराइड। ये इन्फॉर्मेशन मैंने अपने आप से ऐड की है, है ना, ये इस आर्टिकल में नहीं था, पीआईबी के अलग से ऐड की है। ये उन सब के लिए जो पीसीएस जैसे एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं या और आर ओ आर एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, जहाँ पर इस तरह के फैक्ट्स पूछ लिए जाते हैं। बाकी जो बैंक की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए केवल इतना काफ़ी है ये सबमिट, ठीक है। और कुछ आंकड़े मैं आपको बता देता हूँ, मतलब कुछ फैक्ट जो आपके एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं। चाइना और यूएस के बाद भारत थर्ड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है फर्टिलाइज़र का। चाइना के बाद भारत सेकंड लार्जेस्ट कंज्यूमर है फर्टिलाइज़र का, और भारत सेकंड रैंक रखता है यदि हम नाइट्रोजनस फर्टिलाइज़र के प्रोडक्शन की बात करें। थर्ड रैंक रखता है यदि हम फॉस्फेटिक फर्टिलाइजर्स के प्रोडक्शन की बात करें। पोटाश पूरी तरह से हम बाहर से इंपोर्ट करते हैं, और क्योंकि हमारे यहाँ जो है लिमिटेड रिजर्व ही हैं पोटाश के, और वर्ल्ड का लार्जेस्ट यूरिया इंपोर्टर है Bharat. What is the theme of the second edition of Infinity Forum? Infinity Forum के दूसरे संस्करण का विषय क्या है? सही आंसर ऑप्शन डी है GIFT IFSC, nerve centre for new age global financial services. देखिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इन्फिनिटी फोरम के सेकंड एडिशन को हाल ही में संबोधित किया, इनोग्रेट किया। ये जो इन्फिनिटी फोरम है ये एक ग्लोबल थॉट लीडरशिप प्लेटफॉर्म है फिनटेक से संबंधित। तो इसका जो सेकंड एडिशन है इसे जॉइंटली ऑर्गेनाइज किया गया international financial services centres authority यानी कि I F S C A और गिफ्ट सिटी द्वारा। आपको जाना चाहिए, इसे सपोर्ट किया गया ब्लूमबर्ग द्वारा जो कि इंटरनेशनल पार्टनर है, फिक्की एंड इन्वेस्ट इंडिया जो कि डोमेस्टिक पार्टनर्स हैं, बोस्टन कंसल्टिंग ग्रुप जो कि नॉलेज पार्टनर है। इस second edition of Infinity Forum, जो इन्फिनिटी फोरम का सेकंड एडिशन है, इसका थीम रहा GIFT IFSC, nerve centre for new age global financial services. Who has been elected prime minister of Poland? Poland का प्रधानमंत्री किसे चुना गया है? सही आंसर ऑप्शन ए है डोनाल्ड टस्क। देखिए डोनाल्ड टस्क ये पोलैंड के नए प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट हुए हैं। इससे पहले 2007 से 2014 तक भी इस पोजीशन पर रह चुके हैं। ये सिविक प्लेटफॉर्म पॉलिटिकल पार्टी से हैं। पोलैंड की बात करें, प्रेसिडेंट यहाँ के एंड्रेज डूडा हैं, करेंसी है ज़्लोटी।
कैपिटल वार्सा है। Which actor has recently been honoured with Italy's highest civilian honour? हाल ही में किस अभिनेता को इटली के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है कबीर बेदी। देखिए वेटरन एक्टर कबीर बेदी, इन्हें Order of Merit of the Italian Republic, जो कि इटली का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, इससे सम्मानित किया गया है। कबीर बेदी की अगर हम कैरियर की बात करें तो इन्होंने इंडिया, यूनाइटेड स्टेट्स और स्पेशली इटली में जो है काम किया है और ये जाने जाते हैं इटली में एक पायरेट संदोकन का कैरेक्टर निभाने के लिए इटालियन टीवी जो है मिनी सीरीज़ में, ठीक है, इसलिए इटली ने इनको सम्मान दिया है, काम कर चुके हैं वहाँ पर। And for his role as the villainous Gobinda in the 1983 James Bond film Octopussy. The RBI has imposed a monetary penalty of what amount on Jan Kalyan Sahakari Bank Limited, Mumbai? RBI ने जन कल्याण सहकारी बैंक लिमिटेड मुंबई पर कितनी राशि का मौद्रिक जुर्माना लगाया है? सही answer option B 5 lakh rupees. देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 5 लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है जन कल्याण सहकारी बैंक लिमिटेड मुंबई पे for non compliance with directions issued by RBI on reporting of large exposures to central repository of information on large credits. RBI ने 1 लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है Pune merchants cooperative bank limited Pune पर। आरबीआई ने 1 लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है Pune municipal corporation servants cooperative urban bank limited Pune पर। आरबीआई ने 2 लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है Patan urban cooperative bank limited Satara Maharashtra पर। वहीं आरबीआई ने पाँच रुपये पाँच लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है Indapur urban cooperative bank limited Pune Maharashtra पर। Who has become the fastest batsman to score 2000 runs in T20 in terms of balls played? T20 में सबसे कम बॉल्स पर सबसे तेज 2000 रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बन गए? सही आंसर ऑप्शन डी है सूर्य कुमार यादव। देखिए इंडियन स्कीपर सूर्य कुमार यादव, पहले हम देखेंगे ये जॉइंट फास्टेस्ट इंडियन बैटर भी बने हैं जिन्होंने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में 2000 रन पूरे किए हैं। अभी हम जॉइंट फास्टेस्ट की बात कर रहे हैं इनिंग्स के हिसाब से। तो अभी साउथ अफ्रीका के खिलाफ जो मैच खेला गया सेकेंड टी ट्वेंटी, उसमें इन्होंने ये कीर्तिमान हासिल किया है और विराट कोहली के साथ जो है ये जॉइंटली अब फास्टेस्ट हो गए हैं जिन्होंने 2000 रन टी ट्वेंटी इंटरनेशनल पूरे किए हैं और दोनों ने ही 56 इनिंग्स ली हैं। अगर हम बात करें बॉल्स टेकन, कितनी बॉल्स खेली हैं, तो उसमें सूर्य कुमार यादव जो है फास्टेस्ट बैटर बन गए हैं। ग्यारह सौ चौंसठ बॉल्स खेली इन्होंने 2000 रन बनाने के लिए। साथ ही आपको जाना चाहिए इंडिया के रवि बिश्नोई ये वर्ल्ड के नंबर 1 टी ट्वेंटी बॉलर बन गए हैं। राशिद खान को इन्होंने पीछे छोड़ दिया। Who is the only Indian cricketer in the list of Google's top 10 trending athletes in the year 2023? वर्ष 2023 में गूगल के शीर्ष 10 ट्रेडिंग एथलीटों की सूची में एकमात्र भारतीय क्रिकेटर कौन है?
सही आंसर ऑप्शन बी है शुभमन गिल। तो टॉप टेन ट्रेंडिंग एथलीट की सूची में शुभमन गिल भी शामिल है। देखिए गूगल ने जो है गूगल ईयर इन सर्च की जो है रिपोर्ट जारी की, मतलब इसमें बताया गया है कि मोस्ट सर्च एथलीट कौन रहा 2023 में। तो टॉप टेन की अगर हम लिस्ट देखें उसमें भारत के शुभमन गिल नाइन्थ पोजीशन पर हैं और इस लिस्ट में टॉप पर हैं American football star Damar Hamlin. ठीक है, इस लिस्ट में नब्बे पर नब्बे नंबर पर शुभमन गिल हैं। गूगल की अगर हम top trending sports team search की बात करें 2023 में तो इंटर मियामी है। अगर हम गूगल के टॉप ट्रेंडिंग पीपल सर्चेस की बात करें तो इसमें भी फिर से डमर हैमलिन है। In which country was a statue dedicated to Thiruvalluvar unveiled recently? हाल ही में किस देश में थिरुवल्लुवर को समर्पित प्रतिमा का अनावरण किया गया? सही आंसर ऑप्शन बी है फ्रांस। देखिए थिरुवल्लुवर जो कि कल्चर आइकॉन्स हैं तमिल्स के, इनका एक जो है स्टैचू का अनावरण किया गया, फ्रेंच टाउन है सर्जी यहाँ पर। थिरुवल्लुवर की अगर हम बात करें, इन्हें वल्लुवर भी बोलते हैं, इंडियन पोइट रहे हैं, फिलोसोफर रहे हैं और त्रिकुरल की रचना के लिए जाने जाते हैं, जो कि ethics, political and economic matters and love से संबंधित एक टेक्स्ट है। Which British Indian composer has been included in the 2024 Booker Prize judging panel? किस ब्रिटिश भारतीय संगीतकार को 2024 बुकर पुरस्कार निर्णायक पैनल में शामिल किया गया? सही आंसर ऑप्शन सी है नितिन सानी। देखिए award winning British Indian musician है नितिन सानी, इन्हें 2024 बुकर प्राइज जजिंग पैनल का मेंबर नियुक्त किया गया है और इसमें आप सभी जानते हैं जो प्राइज़ मिलता है वो फिफ्टी थाउजेंड पाउंड स्टर्लिंग मिलता है। सानी के अलावा इसमें जो है मेंबर जो हैं एडमंड डे वॉल हैं और सारा कॉलिंस हैं, जस्टिन जॉर्डन हैं एंड यून ली हैं। बुकर प्राइज़ हम पहले भी देख चुके हैं कुछ दिन पहले ही कि क्यों दिया जाता है। बेस्ट नोवेल जो कि इंग्लिश लैंग्वेज में लिखा हुआ हो और यूनाइटेड किंगडम या फिर आयरलैंड में पब्लिश हुआ हो। Which block secured the top position in the first Delta rankings of Aspirational Blocks Program announced by NITI Aayog? NITI Aayog द्वारा घोषित एस्पिरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम एबीपी की पहली डेल्टा रैंकिंग में किस ब्लॉक ने शीर्ष स्थान हासिल किया? सही आंसर ऑप्शन सी है तिरियानी ब्लॉक तेलंगाना। महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहेगा ये। आपको जानना चाहिए कि नीति आयोग ने हाल ही में एस्पिरेशनल ब्लॉक्स प्रोग्राम्स की पहली डेल्टा रैंकिंग्स जारी की है और इसमें तेलंगाना के कुमुरन भीम आसिफाबाद डिस्ट्रिक्ट के तहत आने वाले तिरियानी ब्लॉक ने टॉप पोजीशन हासिल की है। Second position Kaushambi block, Kaushambi district Uttar Pradesh ने हासिल की है। ये रैंकिंग नीति आयोग द्वारा अनाउंस की गई। इसमें 500 एस्पिरेशनल ब्लॉक्स एंड तीन सौ उनतीस डिस्ट्रिक्ट्स ने पार्टिसिपेट किया है। ये पहली बार है जब ब्लॉक्स की इस तरह की रैंकिंग जारी की गई है एस्पिरेशनल ब्लॉक्स प्रोग्राम के तहत।
आपको बता दें इसमें ये जो रैंकिंग जारी की गई है, ये ब्लॉक्स की जो परफॉर्मेंस रही है, उनकी जो प्रोग्रेस रही है, कुछ महत्वपूर्ण इंडिकेटर्स पर जून के महीने में, जून 2023 के महीने में उसके बेसिस पर तैयार की गई है। अच्छा, एस्पिरेशनल ब्लॉक्स प्रोग्राम के अलावा aspirational districts programme ADP rankings भी जारी की गई अक्टूबर 2023 महीने के लिए, जिसमें रायगढ़ उड़ीसा और जमुई बिहार ये फर्स्ट एंड सेकंड रैंक पर हैं रेस्पेक्टिवली। अगर हम बात करें इन ब्लॉक्स की तो इनको जियोग्राफिकली सिक्स जोन्स में डिवाइड किया गया है। Two blocks from each zone have been given rankings. देखिए जोन वन जिसमें hilly and north eastern states आते हैं एज वेल एज आइलैंड्स आते हैं। First position Amri block West Karbi Anglong Assam को जाता है और सेकंड रैंक नगोपा ब्लॉक साइजुल मिजोरम को जाता है। जोन टू की बात करें में नदर्न इंडियन स्टेट्स हैं, हरैया ब्लॉक बस्ती उत्तर प्रदेश पहले नंबर पर है इसमें और सेकंड नंबर पर विरनो ब्लॉक गाजीपुर उत्तर प्रदेश है। जोन थ्री इसमें सदर्न स्टेट्स आते हैं, मस्की ब्लॉक रायचूर कर्नाटक पहले नंबर पर है, नरनूर आदिलाबाद तेलंगाना ये दूसरे नंबर पर है। अगर हम बात करें वेस्टर्न इंडियन स्टेट्स तो ये जोन फोर में आते हैं, सिरोंचा अहिरी ब्लॉक्स ये गढ़चिरौली डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र में है, ये विनर्स रहे। सेंट्रल इंडिया की बात करें तो ये जोन फाइव में आते हैं, इनमें Tirla block of Dhar district and Pati block of Barwani district दोनों ही मध्य प्रदेश में ये टॉप रहे हैं। ईस्टर्न इंडिया की बात करें जोन सिक्स में आते हैं, अंडर सिवान बिहार, ठीक है, ये और रामगढ़ दुमका झारखंड ये टॉप रैंकर्स हैं। जो भी विनर्स हैं इनको प्राइज अमाउंट भी दिया जाएगा। टॉप रैंक को डेढ़ करोड़ रुपए और जो सेकंड रैंक है उसको एक करोड़ रुपए। एस्पिरेशनल ब्लॉक्स प्रोग्राम आपको जाना चाहिए सात जनवरी 2023 को लॉन्च किया गया था। 500 blocks from 329 districts across 27 states and 4 union territories इस प्रोग्राम का हिस्सा है। ये याद रखिएगा कितने ब्लॉक्स हिस्सा है, 500 ब्लॉक फ्रॉम 329 डिस्ट्रिक्ट्स। 440 की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स इसमें चूज़ किए गए हैं ब्लॉक्स की परफॉर्मेंस को देखने के लिए और पांच थीम में ये ग्रुप्ड किया गया है। Baseline data of March thirty first twenty twenty three and of first quarter on June 30, 2023 of 500 aspirational blocks was sourced through management information system of 11 ministries. The first delta rank has been calculated on the basis of improvement made in the first quarter. तो ये रैंकिंग काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाली है। इसमें जो है कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो आप याद रखिएगा। पहली बात तो ये है कि एस्पिरेशनल ब्लॉक्स प्रोग्राम सात जनवरी 2023 को लॉन्च किया गया था और इसमें आप zone one, zone two, zone three, zone four, zone five, zone six में जो टॉप रहे हैं ये भी आपको देखने पड़ेंगे। और अगर हम इसमें आगे की कुछ बात करें तो कितने डिस्ट्रिक्ट का पार्टिसिपेशन रहा है, तीन सौ उनतीस डिस्ट्रिक्ट का इसमें पार्टिसिपेशन रहा है, पाँच सौ एस्पिरेशनल ब्लॉक्स का इसमें पार्टिसिपेशन रहा है। बस ये इसमें जानने वाली बात है।
Who won the title of Miss India USA 2023? Miss India USA 2023 का खिताब किसने जीता? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा रिजुल मैनी। देखिए, मिशिगन से मेडिकल स्टूडेंट हैं रिजुल मैनी, इन्होंने मिस इंडिया यूएसए 2023 टाइटल जीता है और ये जो एनुअल पेजेंट है ये न्यू जर्सी में आयोजित किया गया। मिस टीन इंडिया यूएसए का टाइटल सलोनी राम मोहन जो कि पेंसिल्वेनिया से हैं, इन्होंने जीता। वहीं मिसेस इंडिया यूएसए का टाइटल मैसाचुसेट्स से बिलोंग करने वाली स्नेहा नाम्बियार ने जीता है। आपको बता दें ये जो आयोजन है ये ओल्डेस्ट इंडियन पेजेंट है जो कि भारत से बाहर ऑर्गेनाइज किया जाता है और इसका ये इकतालीसवां साल है। Who are the joint recipients of the Indira Gandhi Prize for Peace, Disarmament and Development for 2023? 2023 के लिए शांति, निरस्त्रीकरण और विकास इंदिरा गांधी पुरस्कार के संयुक्त प्राप्तकर्ता कौन है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा Daniel Barenboim and Ali Abu Awwad. देखिए, Indira Gandhi Prize for Peace, Disarmament and Development for 2023 ये जॉइंटली डेनियल बेरेनबॉइम और अली अबू अवद को दिया गया है क्योंकि इन्होंने जो यूथ है, जो पीपल हैं इसराइल एंड अरब वर्ल्ड के, उनको एकजुट करने की कोशिश की है। इसराइल पैलेस्टीन कॉन्फ्लिक्ट का जो समाधान है वो नॉन वायलेंट तरीके से हो जाए। अब जो ये इंटरनेशनल जूरी है Indira Gandhi Prize for Peace, Disarmament and Development की, इसकी अध्यक्षता former Chief Justice of India T S Thakur ने की है। अगर हम बात करते हैं बेरेनबॉइम की, ये अर्जेंटीना में जन्मे हैं और पायनिस्ट हैं, कंडक्टर रहे हैं। और आपको बता दें जो मिस्टर अवध हैं ये जाने माने पैलेस्टीनियन पीस एक्टिविस्ट हैं जो कि टायरलेसली जो है वर्क कर रहे हैं कि जो पैलेस्टीन है और इसराइल है इनका जो समाधान है वो पीसफुली जो है निकल आए। अगर हम इस अवार्ड की बात करते हैं Indira Gandhi Prize for Peace की, तो 1986 में पहली बार दिया गया था और इसमें जो कैश प्राइज़ दिया जाता है वो 2.5 मिलियन इंडियन रुपीज़ यानी कि 25 लाख रुपीज़ दिया जाता है। Which state government will set up PM College of Excellence in all districts of the state? कौन सी राज्य सरकार राज्य के सभी जिलों में पीएम कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस स्थापित करेगी? सही आंसर ऑप्शन डी है मध्य प्रदेश। आपको जाना चाहिए Madhya Pradesh government PM College of Excellence ये राज्य के सभी डिस्ट्रिक्ट में सेटअप करेगी। ये डिसीजन हाल ही में लिया गया है जो फर्स्ट कैबिनेट मीटिंग हुई है नए चीफ मिनिस्टर मोहन यादव की अध्यक्षता में भोपाल में। साथ ही काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स ने ये भी डिसाइड किया है कि हर एक डिस्ट्रिक्ट में साइबर तहसील सिस्टम को इम्प्लीमेंट किया जाएगा और जो भी रिलीजियस या अदर प्लेसेस हैं वहाँ पर लाउड स्पीकर्स का जो इलीगल यूज़ है उसे बैन किया जाएगा।
Who has been honoured with the Royal Society of Chemistry's Nyholm Prize? शिक्षा के लिए रॉयल सोसाइटी ऑफ केमिस्ट्री के नायहोम पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? सही आंसर ऑप्शन सी है सविता लाडागी। देखिए मुंबई बेस्ड प्रोफेसर हैं सविता लाडागी, ये Homi Bhabha Centre for Science Education Tata Institute of Fundamental Research से हैं। इन्होंने प्रतिष्ठित रॉयल सोसाइटी ऑफ केमिस्ट्री का नायहोम प्राइज जीता है for education, for her contribution to chemistry education. आपको जाना चाहिए इसमें 5000, अ, पाउंड का जो है, अ, प्राइस दिया जाता है। Who has been named as the United World Wrestling Rising Star of the Year 2023? United World Wrestling Rising Star of the Year 2023 के रूप में किसे नामित किया गया? सही आंसर ऑप्शन डी है अंतिम पंघल। देखिए world under 20 champion and senior world bronze medallist Antim Panghal, ये United World Wrestling Rising Star of the Year 2023 चुनी गई हैं विमेंस सेक्शन में। वहीं ग्रीस की जियोर्जियोस कोगियोमसीदिस ये rising star of the year award रहे हैं मेंस फ्री स्टाइल में। वहीं अजरबैजान की हर्षत जैफरोव ये ग्रेको रोमन कैटेगरी में ये अवार्ड उन्होंने जीता है, rising star of the year award. तो फीमेल भी हो गई, मेल भी हो गई और रोमन ग्रेको रोमन कैटेगरी में भी हो गई। Which Indian PSU has signed a pact with CFM Mozambique for supply of 10 diesel locomotives? किस भारतीय सार्वजनिक उपक्रम ने 10 डीजल इंजनों की आपूर्ति के लिए CFM Mozambique के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन बी है राइट्स। देखिए PSU है राइट्स लिमिटेड, इसने हाल ही में CFM Mozambique के साथ एक पैक्ट साइन किया है जिसके तहत ये डीजल लोकोमोटिव्स जो है सप्लाई करेंगे और टोटल कॉस्ट जो रहेगी इस MOU की ये 314.1 करोड़ रुपए की रहने वाली है। राइट्स के बारे में आपको जानना चाहिए, सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज है अंडर मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज और हाल ही में इसे नवरत्न स्टेटस भी दिया गया है। What percentage stake did SBI Mutual Fund acquire in Karur Vysya Bank? SBI Mutual Fund ने करूर वैश्य बैंक में कितने प्रतिशत हिस्सेदारी हासिल की? सही आंसर ऑप्शन बी है 1.5%। देखिए SBI म्यूचुअल फंड ने schedule commercial bank Karur Vysya bank में 190 करोड़ रुपए में जो है शेयर एक्वायर किए हैं और 1.5% शेयर ये एक्वायर किए गए हैं करूर वैश्य बैंक में SBI म्यूचुअल फंड के द्वारा। आपको जाना चाहिए बेन कैपिटल जो कि एक अमेरिकन प्राइवेट इक्विटी फर्म है, इसने 1.0% स्टेक या फिर 33.38 मिलियन शेयर जिनकी वैल्यू 3,737 करोड़ रुपए रही, ये एक्सिस बैंक में इन्होंने बेच दिया अपने। साथ ही आपको जाना चाहिए IDFC फर्स्ट बैंक, इसने मास्टर कार्ड के साथ मिलकर first swipe credit card launch किया है।
The Ministry of Defence has cleared a proposal to purchase 70,000 semi-automatic assault rifles from which US-based supplier for Indian Army. रक्षा मंत्रालय ने भारतीय सेना के लिए अमेरिका स्थित किस आपूर्तिकर्ता से सत्तर हज़ार अर्ध स्वचालित असॉल्ट राइफलें खरीदने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? सही आंसर ऑप्शन सी है सिग साउर। देखिए मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने सत्तर हज़ार और सेमी ऑटोमेटिक असॉल्ट राइफल्स खरीदने के एक प्रपोजल को मंजूरी दी है इंडियन आर्मी के लिए। ये खरीदी जाएंगी यूएस बेस्ड सिग साउर से, और पहले भी हम इनसे लेते आ रहे हैं 2019 से ही। तो ये रिपीट ऑर्डर जो है इसकी वैल्यू रहेगी 800 करोड़ रुपए की। वहीं आपको जानना चाहिए डिफेंस मिनिस्ट्री ने एक और अप्रूवल किया है एक और प्रपोजल का। ये 2800 करोड़ रुपए का प्रपोजल रहा, जिसके तहत चौंसठ सौ रॉकेट्स बाई किए जाएंगे Pinaka multi barrel rocket launcher system के लिए। और ये जो रॉकेट्स होंगे टू टाइप्स के होंगे, area denial munition type two and type three. वहीं आपको जाना चाहिए इंडियन नेवी हर साल सबमरीन डे मनाता है आठ दिसंबर को, क्योंकि इसी दिन उन्नीस सौ सड़सठ में इंडियन नेवी की जो फर्स्ट सबमरीन है उसको इंडक्ट किया गया था। इसका नाम है Kalvari. ICICI Prudential Life Insurance and which small finance bank have entered into a bancassurance partnership? ICICI Prudential Life Insurance और किस लघु वित्त बैंक ने बैंक अश्योरेंस साझेदारी में प्रवेश किया? सही answer option A Ujjivan Small Finance Bank. देखिए ICICI Prudential Life Insurance and Ujjivan Small Finance Bank, इन्होंने एक बैंक अश्योरेंस पार्टनरशिप साइन की है। This collaboration leverages the relationship between insurance companies and banks, allowing insurers access to the extensive customer base of the banking sector. तो जो बैंक है ना वो अपने कस्टमर्स को जो इंश्योरेंस कंपनी है इसके जो प्रोडक्ट्स हैं उनको ऑफर करता है, इसे बोलते हैं bank assurance partnership. Ujjivan Small Finance Bank की बात करें, M D and C O Itra Davis, tagline है build a better life, headquarters Bengaluru Karnataka. वहीं अगर हम ICICI Prudential Life Insurance की बात करते हैं, M D and C O Anup Bagchi, headquarters Mumbai Maharashtra. वहीं आपको जाना चाहिए बंधन बैंक को हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से ऑथराइजेशन प्राप्त हुआ है कि ये जो पेंशन है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज के बिहाफ पर ये डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं through electronic pension payment order E P P Os. Which organization has approved a 200 million US dollar loan to support the Swachh Bharat Mission Urban 2.0? Swachh Bharat Mission शहरी 2.0 का समर्थन करने के लिए किस ऑर्गेनाइजेशन ने 200 मिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण को मंजूरी दी? सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा एशियन डेवलपमेंट बैंक। देखिए एशियन डेवलपमेंट बैंक ने 200 मिलियन यूएस डॉलर का एक लोन अप्रूव किया है Swachh Bharat clean India mission urban 2.0 के लिए। इस इनिशिएटिव का मकसद है 2026 तक जितनी भी सिटीज़ हैं उनको गार्बेज फ्री बनाना। वहीं आपको जाना चाहिए भारत ने एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ एक 200 मिलियन यूएस डॉलर का लोन साइन किया है ताकि जो उत्तराखंड राज्य है यहाँ पर जो पावर सप्लाई है उसकी quality, efficiency and reliability improve की जा सके।
एशियन डेवलपमेंट बैंक ने अपनी एशियन डेवलपमेंट आउटलुक रिपोर्ट में जो भारत की इकोनॉमिक फोरकास्ट है 2023-24 के लिए, यानी कि फिस्कल 24 के लिए इसे 6.7 परसेंट कर दिया है। पहले 6.3 परसेंट बताया था। रियल जीडीपी ग्रोथ बताया है फिस्कल 25 के फर्स्ट क्वार्टर के लिए 6.7 परसेंट, सेकंड क्वार्टर के लिए 6.5 परसेंट, थर्ड क्वार्टर के लिए 6.4 परसेंट। इंडिया का जो इन्फ्लेशन है वो अनचेंज रखा है 5.5 परसेंट इस फिस्कल ईयर 24 में। पूरे एशिया के लिए इन्होंने ग्रोथ बताई है 4.9 परसेंट दो हज़ार तेईस के लिए, ठीक है, और सितंबर में दो हज़ार पाँच चार दशमलव सात बताई थी, वहीं 2024 के लिए 4.8 परसेंट बताई है। State Bank of India has signed 70 million euro line of credit with which German bank for promoting solar project in the country. भारतीय स्टेट बैंक ने देश में सौर परियोजना को बढ़ावा देने के लिए किस जर्मन बैंक के साथ 70 मिलियन यूरो की लाइन ऑफ क्रेडिट पर हस्ताक्षर किए हैं? सही आंसर ऑप्शन ए है के एफ डब्ल्यू बैंक। देखिए, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने 70 मिलियन यूरो यानी कि लगभग 630 करोड़ रुपए की लाइन ऑफ क्रेडिट साइन की है जर्मन डेवलपमेंट बैंक के एफ डब्ल्यू के साथ, ताकि भारत में सोलर प्रोजेक्ट को प्रमोट किया जा सके। बाकी आप जानते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर्स मुंबई महाराष्ट्र में है। और एक महत्वपूर्ण फैक्ट ये जानने का कि इसने अनाउंस भी किया है कि हमने बेंगलुरु में अपनी फर्स्ट स्टार्टअप्स के लिए जो डेडिकेटेड ब्रांच है वो लॉन्च की है। दिनेश कुमार खारा एस बी आई के चेयरमैन हैं। और के एफ डब्ल्यू बैंक से संबंधित हमने हाल ही में ये भी पढ़ा था कि आर ई सी ने 200 मिलियन यूरो का लोन एग्रीमेंट साइन किया है इस के एफ डब्ल्यू के साथ। देखिए 200 मिलियन कई बार आपको देखने के लिए मिला है। एशियन डेवलपमेंट बैंक से संबंधित हमने पिछले उसमें देखा क्वेश्चन में, है ना, यहाँ पर भी 200 मिलियन है। तो ये राशि आप याद रखिएगा, एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ ही लगभग ज़्यादातर कॉन्ट्रैक्ट साइन किए जा रहे हैं। International Finance Corporation has recognized which Indian bank as the top performer of the 2023 Climate Assessment for Financial Institutions Awards for Climate Reporting. International Finance Corporation ने जलवायु रिपोर्टिंग के लिए वित्तीय संस्थानों पुरस्कारों के लिए 2023 जलवायु मूल्यांकन के शीर्ष प्रदर्शनकर्ता के रूप में किस भारतीय बैंक को सम्मानित किया है? सही आंसर ऑप्शन सी है, फेडरल बैंक। देखिए, इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन जो कि वर्ल्ड बैंक ग्रुप का हिस्सा है, इसने फेडरल बैंक को टॉप परफॉर्मर बताया है 2023 climate assessment for financial institutions awards के लिए क्लाइमेट रिपोर्टिंग कैटेगरी में। Out of 258 financial institutions globally जिन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया, उन्हें फेडरल बैंक जो है स्टैंड आउट परफॉर्मर बनकर उभरा है। तो दो तरह के अवार्ड यहाँ पर जीते इसने, एक तो highest climate loan amount reported और दूसरा है most green house gas mitigated category. Federal Bank की बात करते हैं, M D and C O Shyam Srinivasan, headquarters Aluva Kochi Kerala में है और tagline your perfect banking partner है।
Fintech company Intellect signed 80 crore rupees deal with which bank for cash management? Fintech company Intellect ने नकदी प्रबंधन के लिए किस बैंक के साथ 80 करोड़ रुपए के समझौते पर हस्ताक्षर किए? सही answer option B Indian bank है। देखिए इंटेलेक्ट डिजाइन एरेना लिमिटेड जो कि चेन्नई बेस्ड फिनटेक कंपनी है, इसने 80 करोड़ रुपए का एक डील साइन किया है इंडियन बैंक के साथ to deploy Intellect eMACH dot A I powered cash management system. Indian bank की बात करते हैं, हेडक्वार्टर्स चेन्नई में है, सीईओ शांतिलाल जैन है। टैगलाइन है योर ओन बैंक, आपका अपना bank. Where did researchers from Berhampur University discover the new species of marine amphipod Demorchestia allenensis? Berhampur विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं ने समुद्री एम्फीपोड की नई प्रजाति डेमोर्चेस्टिया एलेनेसिस की खोज कहाँ की? सही आंसर ऑप्शन ए है चिल्का लेक, उड़ीसा। देखिए बहरामपुर यूनिवर्सिटी उड़ीसा के रिसर्चर्स ने मैरीन एम्फीपोड जो कि एक श्रिम्प लाइफ क्रस्टेसिया है जीनस डेमोर्सेसिया का, इसे हाल ही में डिस्कवर किया है उड़ीसा की चिल्का लेक में, तो इसका नाम रखा गया है डेमोर्चेस्टिया एलेनेसिस। वहीं आपको जानना चाहिए एक सिनर्सियस वल्चर जिसका नाम है एजिप्सियस मोनाचुस, ये एक रेयर बर्ड है जिसे नियर थ्रेटेंड कैटेगरी में डाला गया है। तो ये हाल ही में असोला भट्टी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी दिल्ली में देखने के लिए मिली है, कई लंबे समय बाद, मतलब पाँच डिकेड बाद। Ministry of Defence has signed a contract with which PSU for the procurement of electronic fuses? रक्षा मंत्रालय ने इलेक्ट्रॉनिक फ्यूज की खरीद के लिए किस सार्वजनिक उपक्रम के साथ एक अनुबंध पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन ए है बीईएल। देखिए मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने Bharat electronics limited BEL Pune के साथ इलेक्ट्रॉनिक फ्यूजेस के प्रोक्योरमेंट के लिए एक एग्रीमेंट साइन किया है। ये इंडियन आर्मी के लिए लिए जाएंगे और 10 साल के लिए एग्रीमेंट रहेगा ये तिरपन सौ छत्तीस दशमलव दो पाँच करोड़ रुपए में। बाकी वही this contract has been signed for ammunition procurement under manufacture of ammunition for Indian Army by Indian industry. What ratio increased to 3.9% for overseas branches of Indian banks in the financial year 2022-23? वित्तीय वर्ष 2022-23 में भारतीय बैंकों की विदेशी शाखाओं के लिए कौन सा अनुपात बढ़कर तीन प्रतिशत, तीन दशमलव नौ प्रतिशत हो गया? सही आंसर ऑप्शन डी है total income to asset ratio. देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने हाल ही में 2022-23 के लिए जो सर्वे किया गया international trade in banking services का, इसका डेटा जो है रिलीज किया है। This annual survey focuses on cross border fund based banking services as well as financial auxiliary services with explicit implicit fees, commissions charged by foreign branches and overseas subsidiaries of Indian banks as well as foreign banks operating in India. तो इसमें ये जानिएगा, महत्वपूर्ण यही है इसमें कि जो total income to asset ratio है भारतीय बैंक्स की जो ओवरसीज़ ब्रांचेज हैं, ये इंक्रीज़ हुआ है 3.9% रहा 2022-23 में, 2021-22 में 1.6% था।
लेकिन जो फॉरेन बैंक्स का ये रेशियो है भारत में उससे तो ये कमी है। तो फॉरेन बैंक्स का जो ये रेशियो है भारत में 6.9% है। Indian banks increase their overseas presence through the subsidiaries route and their employee strength rose by 0.5% and 6.2% for foreign branches and subsidiaries respectively during 2022-23. The number of branches and employees of foreign banks in India contracted during the year. जो भारत में फॉरेन, अ, बैंक्स हैं उनके एम्प्लॉइज और उनके ब्रांचेस में कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिला, यानी कमी हुई है। Overseas business of Indian banks expanded as both mobilization of deposits as well as lending activities increased during the year. तो इंडियन बैंक्स के जो ओवरसीज ऑपरेशन है, ठीक है, वो जो है एक्सपेंड हो रहे हैं। आगे इसमें लिखते हैं कि shifting of retail business of a major foreign banks in India to domestic private sector bank led to decline in aggregate deposit and credit of foreign banks, whereas their capital and investment increased during 2020-23. The consolidated balance sheet of foreign banks in India increased by 5.7% in US dollar terms. तो जो बैलेंस शीट है फॉरेन बैंक्स की वो बढ़ी है 5.7% से। As higher interest rates led to rise in total income, the share of fee income in total income came down during 2022-23 at 11.5%. Branches of Indian banks in the United Arab Emirates generated highest fee income, followed by those in the United Kingdom, Hong Kong and Singapore. Fast attack craft INS Tarmugli was commissioned at which naval dockyard? Fast attack craft INS Tarmugli को किस नौसेना डॉकयार्ड में कमीशन किया गया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है, विशाखापट्टनम डॉकयार्ड। देखिए, इंडियन नेवी ने एक फास्ट अटैक क्राफ्ट INS Tarmugli को कमीशन किया है नवल डॉकयार्ड विशाखापट्टनम में। और ये जो शिप है इसकी एक खासियत है कि ये दो देशों के लिए काम कर चुकी है और इसके तीन नाम रखे जा चुके हैं अब तक। इंडियन नेवी में इसे आईएनएस तिलांचांग के नाम से सबसे पहले कमीशन किया गया था। त्रिंकट क्लास शिप रही है, 2006 तक एक्टिव रही। उसके बाद फिर मालदीव्स नेशनल डिफेंस फोर्स को एक गिफ्ट कर दिया गया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, और फिर मालदीव्स में जाकर इसका नाम हो गया हुरावी। ठीक है, मालदीव्स में ये छः सोलह अप्रैल 2006 को कमीशन की गई थी। उसके बाद ये मई 2023 में डी कमीशन कर दी मालदीव्स ने। फिर ये भारत रिटर्न आ गई। भारत ने इसको फिर रिपेयर वगैरह किया और इसका नाम फिर से रखा गया आईएनएस तरमुगली। तो तीन नाम हो गए। ये नाम किसके ऊपर है? अंडमान ग्रुप में एक काफ़ी खूबसूरत आइलैंड है, उसके नाम पर रखा गया है तरमुगली। तो इसे, अ, जो है फिर से कमीशन किया गया है। Who inaugurated the Surat Diamond Bourse in Surat, Gujarat? Surat Gujarat में सूरत डायमंड बोर्स का उद्घाटन किसने किया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा नरेंद्र मोदी।
आपको जाना चाहिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने सूरत गुजरात में सूरत डायमंड बोर्स एसडीबी का उद्घाटन किया है। आपको बता दें ये ड्रीम सिटी में बना है। ड्रीम सिटी मतलब diamond research and mercantile city, और 66 लाख स्क्वायर फीट के एरिया में ये बना है। इसमें 9 15 स्टोरी इंटरकनेक्टेड टावर्स हैं, जैसा कि आप देख भी सकते हैं। आपको बता दें जो सूरत डायमंड बोर्स है ये वर्ल्ड का largest and most modern centre होने वाला है international diamond and jewellery business के लिए। ये ग्लोबल सेंटर रहेगा जिसमें कि जो रफ एंड पॉलिश्ड डायमंड्स हैं एज वेल एज ज्वेलरी इसको ट्रेड कर सकते हैं। इसमें state of the art customs clearance house भी है इंपोर्ट एक्सपोर्ट के लिए, एक ज्वेलरी मॉल भी है रिटेल ज्वेलरी बिजनेस के लिए, साथ ही फैसिलिटी भी है international banking and safe vaults के लिए। एक्चुअली बोर्स क्या है, ये एक फ्रेंच शब्द है, बोर्स मतलब स्टॉक मार्केट, जहाँ पर सिक्योरिटीज़, कमोडिटीज़ इनको बाय सेल कर सकते हैं। साथ ही प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने सूरत एयरपोर्ट गुजरात का जो है नया टर्मिनल बिल्डिंग भी इनोग्रेट की है। When is the international migrants day celebrated? अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है दिसंबर 18। आपको जाना चाहिए हर साल इंटरनेशनल माइग्रेंट्स डे ये 18 दिसंबर को मनाया जाता है। 2023 में इसका थीम रहा एक्ट टुडे। और कुछ इंपॉर्टेंट डेज देखेंगे। देखिए 16 दिसंबर को हम विजय दिवस मनाते हैं, क्योंकि 1971 का जो वॉर हुआ था उसमें हमने पाकिस्तान को हरा दिया था, उसी के चलते फिर बांग्लादेश की स्थापना हुई। और इसी दिन जनरल आमिर अब्दुल्ला खान नियाज़ी, जो कि पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस के हेड थे उस वक्त, उन्होंने अपने तिरानवे हज़ार सोल्जर्स के साथ इंडियन आर्मी को सरेंडर किया और जो मुक्ति वाहिनी थी बांग्लादेश की उसके सामने भी सरेंडर किया। आपको बता दें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने हाल ही में, देखिए 16 दिसंबर 2023 की बात है, शेख नवाफ अल अहमद अल ज़बेर अल सबा, ये कुवैत के आमिर थे, इनका हाल ही में निधन हो गया 16 दिसंबर को। तो इन्हीं की रेस्पेक्ट में 17 दिसंबर को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक दिन का शोक दिवस जो है डिक्लेयर किया। What is the name of India's fastest solar electric boat launched in Alappuzha, Kerala? Kerala के अलापुझा में लॉन्च की गई भारत की सबसे तेज सौर इलेक्ट्रिक बोट का नाम क्या है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी है बाराकुडा। देखिए इको फ्रेंडली मैरीटाइम ट्रांसपोर्टेशन को बढ़ावा देने के लिए बाराकुडा, जो कि इंडिया की फास्टेस्ट सोलर इलेक्ट्रिक बोट है, इसे हाल ही में नवगाती पनावेली यार्ड, जो कि अलापुझा केरल में है, यहाँ लॉन्च किया गया।
इसे डेवलप किया गया है Mazagon Dock ship buildings, ship builders and Navaltech के द्वारा। इसका नाम स्विफ्ट लॉन्ग फिश के नाम पर रखा गया है। इसे नेवल्ट द्वारा डिज़ाइन किया गया है वर्क पोर्ट पर्पस के लिए। इसकी स्पीड 12 नोट्स है। अब देखिए, क्योंकि इंडिया की फास्टेस्ट है ना, तो इसकी स्पीड आपको मालूम होनी चाहिए, 12 नोट्स इसकी स्पीड है और 7 आवर्स ये सिंगल चार्ज पर चल सकती है। 14 मीटर लॉन्ग है, 4.4 मीटर वाइड है। कितना, केवल इतना ही आपको जानना है। The Union Cabinet approved MOU between India and which country on cooperation in the field of industrial property rights? केंद्रीय मंत्रिमंडल ने औद्योगिक संपत्ति अधिकार के क्षेत्र में सहयोग पर भारत और किस देश के बीच समझौता ज्ञापन को मंजूरी दी? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी इटली। आपको जाना चाहिए यूनियन कैबिनेट, जिसकी अध्यक्षता प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने की, इन्होंने हाल ही में भारत और इटली के बीच में इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी राइट से संबंधित जो सहयोग है, जो एमओयू साइन किया गया था इस इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी राइट से संबंधित भारत और इटली के बीच में, उसे जो है अप्रूव कर दिया है। और एमओयूज देखेंगे जिन्हें यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव किया है। हाल ही में इंडिया और तंजानिया के बीच digital solutions implemented at population scale for digital transformations, इससे संबंधित एक एमओयू साइन किया, इसे अप्रूव कर दिया यूनियन कैबिनेट ने। साथ ही यूनियन कैबिनेट ने भारत और अमेरिका के बीच इनोवेशन इकोसिस्टम को बढ़ाने के लिए, ठीक है, एक एमओयू को जो है अप्रूव कर दिया है और इसे बोला गया है इनोवेशन हैंडशेक, इस स्कीम को, इस एमओयू को। साथ ही यूनियन कैबिनेट ने भारत और सऊदी अरब के बीच एक एमओयू जो साइन हुआ था डिजिटाइजेशन एंड इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग में सहयोग के लिए, इसे भी अप्रूव कर दिया है। साथ ही गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सूरत एयरपोर्ट को इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी घोषित किया है। BCCI has recently decided to retire the jersey of which former cricketer? BCCI ने हाल ही में किस पूर्व क्रिकेटर की जर्सी को रिटायर करने का फैसला किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है एम एस धोनी। देखिए, एम एस धोनी की जो आइकॉनिक नंबर 7 जर्सी है, उनकी जर्सी का नंबर 7 रहा है, ये अब कोई अदर इंडियन क्रिकेटर जो है पहन नहीं पाएगा। 3 साल पहले एम एस धोनी ने इंटरनेशनल क्रिकेट को अलविदा कह दिया था, उसके बाद अब जो है इंडियन क्रिकेट बोर्ड उन्हें इस तरह से सम्मानित कर रहा है कि उनकी जो जर्सी है उसको रिटायर कर दिया है ताकि वो केवल उन्हीं के नाम पर दर्ज रहे। इसी तरह का ऑनर सचिन तेंदुलकर को भी दिया गया था 2017 में, ठीक है, उनकी जर्सी नंबर 10 था, उसको भी रिटायर कर दिया गया था। बाकी फ़िलहाल जो कुछ और महत्वपूर्ण प्लेयर हैं जिनके नंबर हैं, जैसे विराट कोहली की जर्सी नंबर 18 है, रोहित शर्मा का 45 है।
Which of the following organization has reached a provisional deal on the world's first set of comprehensive laws to regulate the use of artificial intelligence? निम्नलिखित में से कौन सा संगठन कृत्रिम बुद्धिमत्ता के उपयोग को विनियमित करने के लिए दुनिया के पहले व्यापक कानूनों के सेट पर एक अंतिम समझौते पर पहुंच गया है? सही आंसर ऑप्शन सी है यूरोपियन यूनियन। या आप इस तरह से भी इसको शॉर्ट क्वेश्चन बना सकते हैं कि which of the following organisation has launched world's first comprehensive AI rules. तो सही आंसर ऑप्शन सी है यूरोपियन यूनियन। देखिए यूरोपियन यूनियन लॉ मेकर्स ने हाल ही में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को रेगुलेट करने से संबंधित एक पूरा रूल्स का एक कॉम्प्रिहेंसिव सेट तैयार किया है। ये वर्ल्ड का first set of comprehensive laws है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को रेगुलेट करने के लिए। इसमें जो है चार तरह के लेवल, चार तरह के रिस्क लेवल बताए गए हैं, unacceptable risk, high risk, medium risk and minimal risk. EU ने भी कहा है कि हम एक यूरोपियन यूनियन एआई ऑफिस को भी इस्टेब्लिश करेंगे ताकि मॉनिटर किया जा सके और जो वायलेटर्स हैं लॉ के उन्हें फ़ाइन किया जा सके। तो इसमें बताया गया है कि कोई कंपनी जो है वायलेट करती है एआई रूल्स को तो उसके साइज़ के हिसाब से फ़ाइन लगेगा 7.5 मिलियन यूरोज़ या फिर उस कंपनी का जो ग्लोबल एनुअल टर्नओवर है उसका 1.5% तक जुर्माना लग सकता है, 35 मिलियन यूरोज़ का भी लग सकता है, maximum 7% of the global turnover जुर्माना लग सकता है। Which institute signed a statement of intent SOI with NITI Aayog for agriculture transformation and rural development? किस संस्थान ने कृषि परिवर्तन और ग्रामीण विकास के लिए नीति आयोग के साथ आशय पत्र पर हस्ताक्षर किए? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन भी रहेगा I F R P I. देखिए national institution for transforming India यानी कि नीति आयोग और international food policy research institute I F P R I, इन्होंने एक स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट साइन किया है to fortify policy and programme frameworks contributing to India's developmental objectives. पाँच साल का ये स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट साइन किया गया है और इसमें नीति आयोग का जो एग्रीकल्चर वर्टिकल है, ठीक है, उसको सपोर्ट करेगा I F P R I. It will provide policy analytics and support to NITI in mutually identified areas within the broader realm of food systems trans- uh, transformation, initially focusing on agriculture, rural development, trade and climate change policies in India. Which company recently launched the measles and rubella MR vaccine named Mabela? हाल ही में किस कंपनी ने मेबेला नाम से खसरा रुबेला वैक्सीन लॉन्च की है? सही आंसर ऑप्शन डी है इंडियन इम्यूनोलॉजिकल्स लिमिटेड। देखिए vaccine maker Indian Immunologicals limited, इन्होंने मिजल्स एंड रुबेला की वैक्सीन लॉन्च की है जिसका नाम है मेबेला बच्चों के लिए।
आपको बता दें इसे वैक्सीन को डेवलप किया गया है इंडियन इम्यूनोलॉजिकल्स लिमिटेड द्वारा, किसके सहयोग से? वियतनाम की जो पॉलीवैक इंस्टीट्यूट है इसके सहयोग से। आपको बता दें मेबेला ये एक टू डोज इंजेक्टेबल वैक्सीन है। पहली डोज तो जो है नाइन मंथ्स पर लगेगी जब बच्चे की एज नाइन मंथ्स की है, और दूसरी जो शॉट है वो सोलह से चौबीस मंथ के एज में लगेगी। ह्यूमन बायोलॉजिकल्स इंस्टीट्यूट एच बी आई जो कि इसकी डिवीज़न है, इंडियन इम्यूनोलॉजिकल्स लिमिटेड की डिवीज़न है ह्यूमन ह्यूमन बायोलॉजिकल्स इंस्टीट्यूट, इसने इंडिया की first safe Vero cell rabies vaccine भी बनाई थी 1998 में। अभय रैब इसका नाम है। ये largest selling anti rabies vaccine है पूरे वर्ल्ड में। साथ ही इन्होंने D P T, pentavalent vaccine, T T, hepatitis B, इन सबको भी इंट्रोड्यूस किया। Which city has etched its name in the Guinness World Record books by hosting the largest reading activity? सबसे बड़ी पठन गतिविधि की मेजबानी करके किस शहर ने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बुक में अपना नाम दर्ज कराया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है पुणे। आपको जाना चाहिए टोटल बत्तीस सौ पचास पेरेंट्स एंड उनके चिल्ड्रंस ने जो है पार्टिसिपेट किया है। हाल ही में एक रीडिंग एक्टिविटी हुई है सर परशुराम भाऊ यानी कि एसपी कॉलेज पुणे में। इनमें से तीन हज़ार छियासठ पेरेंट्स ने सक्सेसफुली स्टोरीज़ अपने बच्चे को जो है सुनाई है साइमल्टेनियसली, और ये एक रिकॉर्ड है। पहले रिकॉर्ड चाइना के नाम था और फोर मिनट फोर मिनट की ये रीडिंग एक्टिविटी थी, चार मिनट की। Indian Navy and which IIT signed MOU to drive innovation through research partnership. भारतीय नौसेना और किस आईआईटी ने अनुसंधान साझेदारी के माध्यम से नवाचार को बढ़ावा देने के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन सी है आईआईटी कानपुर। देखिए इंडियन नेवी और Indian Institute of Technology Kanpur, इन्होंने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है नेवल हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में। और इससे क्या होगा, दोनों ही जो इंडियन नेवी और आईआईटी कानपुर हैं, ये technology development, innovation solutions and research and development में सहयोग करेंगे एक दूसरे का। The structure collaboration focuses on joint research and development initiative in involving teams from Center of Excellence at INS Shivaji, Lonavala and IIT Kanpur. Where was the flight trial of the autonomous flying wing technology demonstrator conducted by DRDO? DRDO द्वारा autonomous flying wing technology demonstrator का उड़ान परीक्षण कहाँ किया गया? सही आंसर ऑप्शन सी है कर्नाटक। आपको जाना चाहिए defence research and development organisation यानी कि डीआरडीओ, इसने हाल ही में autonomous flying wing technology demonstrator का जो है सफलतापूर्वक परीक्षण किया है aeronautical test range Chitradurga Karnataka से। आपको बता दें जो autonomous flying wing technology demonstrator ये एक indigenous high speed flying wing unmanned aerial vehicle है, यूएवी है। इसका फ्लाइट ट्रायल किया गया है। इसे डिज़ाइन एंड डेवलप किया गया डीआरडीओ के एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट के द्वारा। यूएई यूएवी की फुल फॉर्म याद रखिएगा, एग्जाम में पूछी जाती है, unmanned aerial vehicle.
Which country has been chosen as the partner administration for the Tax Inspectors Without Borders TIWB program in Saint Lucia? Saint Lucia में टैक्स इंस्पेक्टर्स विदाउट बॉर्डर्स कार्यक्रम के लिए किस देश को साझेदार प्रशासन के रूप में चुना गया है? सही आंसर ऑप्शन ए इंडिया है। आपको जाना चाहिए tax inspectors without borders TIWB, इन्होंने एक प्रोग्राम लॉन्च किया है सेंट लूसिया में और भारत को इस प्रोग्राम के लिए पार्टनर एडमिनिस्ट्रेशन नियुक्त किया गया है और इस प्रोग्राम में भारत अपना टैक्स एक्सपर्टीज़ जो है प्रोवाइड कराएगा। आपको बता दीजिए टैक्स इंस्पेक्टर्स विदाउट बॉर्डर्स है, ये एक जॉइंट इनिशिएटिव है United Nation Development Programme UNDP और Organisation for Economic Cooperation Development OECD के बीच में। इस प्रोग्राम, ये जो प्रोग्राम है 12 से 18 मंथ का होने वाला है और इसमें भारत इस TIWB और UNDP के साथ मिलकर सेंट लूसिया को जो है टेक्निकल नॉलेज देगा, स्किल्स देगा, ताकि वो उसका जो टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन है वो मजबूत हो सके। आपको जानना चाहिए टैक्स इंस्पेक्टर्स विदाउट बॉर्डर्स ये 2015 में लॉन्च हुआ था। ऐसे ही रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स भी है एक, है ना। बाकी आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट ही जानना चाहिए, जो सेंट लूसिया है, ठीक है, देखिए पूरे वर्ल्ड में दो इस तरह के सोवरेन स्टेट्स हैं जिनके नाम किसी महिला के नाम पर हैं, ठीक है। उनमें से एक, उनमें से सेंट लूसिया ऐसा है जिसका नाम किसी ह्यूमन वुमेन के नाम पर है, ठीक है। बाकी दूसरा कौन सा है? आयरलैंड है। आयरलैंड का नाम है तो वुमेन के नेम पर, पर वो गॉडेस के नेम पर है। यहाँ पर सेंट लूसिया का नाम जो है एक ह्यूमन वुमेन के नाम पर है। Logistics ease across different state यानी कि LEADS 2023 report named how many states as achievers in logistic performance. Logistics ease across different state 2023 report में कितने राज्यों को लॉजिस्टिक्स प्रदर्शन में अचीवर्स के रूप में नामित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन भी है 11। देखिए क्वेश्चन मैंने आप बिल्कुल वैसे ही फ्रेम किया है, आप एग्जाम में मानकर चलिए इसी तरह से पूछा जाएगा कितने अचीवर्स रहे। और ये याद रखिएगा मैंने पूछा है how many states, ये नहीं पूछा कि how many states and union territory, तो दोनों में अंतर आ जाएगा, वो मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर केवल how many states पूछा है, तो सही आंसर ऑप्शन बी है 11। आपको जाना चाहिए Union Minister of Commerce and Industry, Consumer Affairs, Food and Public Distribution and Textile Piyush Goyal, इन्होंने logistics ease across different states 2023 report यानी कि लीड्स रिपोर्ट लॉन्च की है। इसे 2018 में लॉन्च किया गया था, लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स जो लॉन्च किया जाता है वर्ल्ड बैंक, उसी के तर्ज पर। तो ये इसका फिफ्थ एडिशन है इस लीड्स 2023 रिपोर्ट का। और स्टेट्स एंड यूटीज़ का जो लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस है वो इम्प्रूव हुआ है ऐसा बताया गया है।
आपको बता दें कुछ की पिलर्स पर परफॉर्मेंस देखी जाती है स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज की, जैसे logistic infrastructure, logistic services and operating and regulatory environment. States and UTs को तीन परफॉर्मेंस लेवल्स में जो है क्लासीफाई किया गया है, achievers, fast movers and aspirers. साथ ही इनको फोर ग्रुप्स में रखा गया है, coastal group, landlocked group, north east group and union territories group. अब ये रिपोर्ट जो है पैन इंडिया प्राइमरी सर्वे पर आधारित है, जो कि मई से जुलाई 2023 के बीच किया गया। 36 राज्य और यूनियन टेरिटरीज़ के तिहत्तर सौ रिस्पॉन्सेज इसमें कवर किए गए हैं। आपको बता दें लॉजिस्टिक सेक्टर भारत का फिलहाल 3.5 ट्रिलियन यूएस डॉलर वैल्यू का है और ये दो हज़ार सैंतालीस तक 35 ट्रिलियन यूएस डॉलर का हो जाएगा, ऐसा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का कहना है। चलिए अब देखते हैं महत्वपूर्ण आंकड़े, रिपोर्ट रैंकिंग किसकी किस में रही है, किस में क्लासीफाई किया गया है राज्य को। तो कोस्टल स्टेट की सबसे पहले बात करते हैं। कोस्टल स्टेट समझ रहे हैं आप, यहाँ पर देखिए जो सेकंड पैराग्राफ है ये, ये लिखा है ना coastal group, landlocked group, north east group और यूनियन टेरिटरीज ग्रुप में डिवाइड किया गया है। तो सबसे पहले देखें अगर हम कोस्टल ग्रुप में, तो इसमें आता है achievers, Andhra Pradesh, Gujarat, Karnataka and Tamil Nadu. Fast movers कौन से रहेंगे? केरल एंड महाराष्ट्र। एस्पायरर्स कौन से रहेंगे? गोवा, उड़ीसा एंड वेस्ट बंगाल। दूसरा आता है हमारे लैंडलॉक्ड ग्रुप, जो लैंडलॉक राज्य है, हरियाणा। अचीवर्स में आते हैं हरियाणा, पंजाब, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश। फास्ट मूवर्स में आएंगे मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तराखंड। एस्पायरर्स में आएंगे बिहार, छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश, झारखंड। अब आपको ये याद रखना है, अगर आप स्टेट के एग्जाम देते हैं तो अपना स्टेट याद रखिएगा। जैसे उत्तर प्रदेश का एग्जाम आएंगे हम आर ओ या आर ओ इनमें, तो वहाँ पर पूछा जा सकता है कि जो लीड्स ट्वेंटी ट्वेंटी रिपोर्ट है उसमें उत्तर प्रदेश जो है किस कैटेगरी में था, तो अचीवर्स में था, फास्ट मूवर्स में था या फिर एस्पायरर्स में था। तो सही आंसर क्या होगा? अचीवर्स में। ऐसी उत्तराखंड के कोई दे रहे हो, मध्य प्रदेश, राजस्थान, बिहार, हिमाचल, ठीक है, वो बता सकते हैं अपना इस तरह से। नॉर्थ ईस्ट ग्रुप की बात करें, अचीवर्स में आसाम, सिक्किम, त्रिपुरा रहे। फास्ट मूवर्स में अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड रहे और एस्पायरर्स में रहे मणिपुर, मेघालय एंड मिजोरम। वहीं अगर हम यूनियन टेरिटरीज़ की बात करें तो अचीवर्स में चंडीगढ़ एंड दिल्ली रहे। अब ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि कौन सी यूनियन टेरिटरीज अचीवर्स में शामिल रही, तो आंसर होगा Chandigarh and Delhi. Fast movers में अंडमान एंड निकोबार, लक्षद्वीप एंड पुडुचेरी रही। वहीं एस्पायरर्स में दमन एंड दीव, दादरा एंड नगर हवेली, जम्मू एंड कश्मीर एंड लद्दाख रहे हैं। तो ये हमारा क्वेश्चन था। आपको बता दें इस रिपोर्ट, इस रिपोर्ट में अचीवर्स जो है 11 states and 2 union territories रही हैं। ठीक है, क्वेश्चन क्या था स्टेट्स के बारे में। अगर ये पूछा जाए कि टोटल कितने states and union territories achievers रहे इस इंडेक्स में, तो सही आंसर होगा 13, 11 प्लस 2। और ये चार्ट आपके लिए महत्वपूर्ण है, इसे आप देख लीजिएगा। टेलीग्राम पर भी मैं इसको पोस्ट कर दूंगा। इसमें वही समरी बताइए जो अभी हमने देखी, पूरी समरी है। तो यहाँ से क्वेश्चन बनेगा आपके आने वाले एग्जाम में, याद रखिएगा।
Prime Minister Narendra Modi flagged off Viksit Bharat Sankalp Yatra in 5 states. Which states has the campaign been inaugurated? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किन 5 राज्यों में विकसित भारत संकल्प यात्रा को हरी झंडी दिखाई? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना एंड मिजोरम। आपको जानना चाहिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने विकसित भारत संकल्प यात्रा को हरी झंडी दिखाई है 5 राज्यों में। ये 5 राज्य राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना एंड मिजोरम हैं। ये वही पांचों राज्य हैं जिनमें हाल ही में असेंबली इलेक्शंस कंडक्ट हुए हैं। Actually prime minister Narendra Modi ने 15 नवंबर को इस विकसित भारत संकल्प यात्रा को जो है फ्लैग ऑफ किया था खूंटी झारखंड से, लेकिन इन 5 राज्यों में नहीं हो पाया था क्योंकि यहाँ पर इलेक्शंस होने वाले थे आचार संहिता की वजह से। आपको बता दें जो ये विकसित भारत संकल्प यात्रा है, इसका मकसद है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की स्कीम्स हैं उसके बारे में अवेयरनेस आ सके लोगों में, किस स्कीम के लिए वे एलिजिबल हैं और उन स्कीम्स का क्या-क्या फ़ायदा है। आपको बता दें लार्जेस्ट एवर आउटरीच इनिशिएटिव है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का। इसमें 2.60 लाख ग्राम panchayats and 4000 plus urban local bodies को कवर किया जाएगा 25 जनवरी 2024 तक। Which Indian recently successfully climbed Antarctica's highest peak Mount Vinson? हाल ही में किस भारतीय ने अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी माउंट विंसन पर सफलतापूर्वक चढ़ाई की? ऑप्शंस आपके सामने। सही आंसर ऑप्शन डी है, शेख हसन खान। देखिए शेख हसन खान जो कि 36 साल के गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं, केरल से हैं। इन्होंने हाल ही में अंटार्कटिका की हाईएस्ट पीक माउंट विंसन को फतेह किया है, इस पर चढ़ाई की है। ये इनकी 5th highest peak है जिसे इन्होंने कॉन्कर किया है। इससे पहले Mount Everest, Mount Denali, Mount Kilimanjaro and Mount Elbrus पर भी चढ़ाई कर चुके हैं। In which city did Prime PM Narendra Modi inaugurate the world's largest meditation centre Swarved Mahamandir? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस शहर में दुनिया के सबसे बड़े ध्यान केंद्र स्वर्वेद महामंदिर का उद्घाटन किया? ऑप्शंस आपके सामने है और सही आंसर ऑप्शन ए वाराणसी है। आपको जानना चाहिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने उमराह वाराणसी उत्तर प्रदेश में वर्ल्ड के लार्जेस्ट मेडिटेशन सेंटर स्वर्वेद महामंदिर को इनोग्रेट किया है। साथ ही साथ ही प्राइम मिनिस्टर ने महर्षि सदाफल देव जी महाराज को भी श्रद्धांजलि अर्पित की। आपको बता दें यहाँ पर 20,000 लोग एक साथ मेडिटेट कर सकते हैं। साथ ही प्राइम मिनिस्टर ने वाराणसी उत्तर प्रदेश में 19,150 करोड़ के जो है कुछ प्रोजेक्ट्स की आधारशिला रखी, कुछ को इनोग्रेट किया, जैसे कि Pandit Deendayal Upadhyay Nagar new Bhaupur dedicated freight corridor project को इनोग्रेट किया है। Varanasi new Delhi Vande Bharat express train को हरी झंडी दिखाई, Dohrighat Mau M E M U train को हरी झंडी दिखाई और दस हज़ारवा लोकोमोटिव जो कि बनारस लोकोमोटिव वर्क्स ने बनाया है इसको हरी झंडी दिखाई है। साथ ही इन्होंने शिवपुर फुलवारिया लहरतारा रोड जो कि ग्रीन फील्ड है इसको इनोग्रेट किया है। साथ ही यूनिफाइड टूरिस्ट पास सिस्टम भी लॉन्च किया है स्मार्ट सिटी मिशन के तहत। आपको जानना चाहिए प्राइम मिनिस्टर ने काशी तमिल संगमम 2023 इसको भी इनोग्रेट किया है वाराणसी उत्तर प्रदेश में। और इन्होंने कन्याकुमारी वाराणसी तमिल संगमम ट्रेन को हरी झंडी दिखाई। साथ ही थिरुकुरुल मणिमेकलई और भी जो क्लासिक तमिल लिटरेचर है उनके ब्रेल ट्रांसलेशंस को या फिर उनके मल्टी लैंग्वेज ट्रांसलेशन को इनोग्रेट किया। काशी तमिल संगमम के बारे में आपको जानना चाहिए। इसका मकसद है तमिलनाडु और काशी के बीच में जो सदियों पुराना जो लिंकेज है, ठीक है, उसको रीडिस्कवर करना, फिर से पुनर्जीवित करना। लास्ट ईयर इसकी शुरुआत की गई थी काशी तमिल संगमम की, और अब इस बार ये दूसरा एडिशन है इसका, सत्रह दिसंबर से इकतीस दिसंबर तक कई प्रकार के कल्चरल ग्रुप्स तमिलनाडु और वाराणसी से जो है परफॉर्म करने वाली है काशी में। Which country has appointed Reuven Azar as the new ambassador to India? Reuven Azar को किस देश ने भारत में नया एम्बेसडर नियुक्त किया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है इसराइल। आपको जानना चाहिए इजरायली गवर्नमेंट ने रूवेन अजर को न्यू एम्बेसडर नियुक्त किया है भारत में, और श्रीलंका और भूटान के भी ये जो है नॉन रेसिडेंट एम्बेसडर नियुक्त हुए हैं। अच्छा, भारत और इसराइल के बीच में आपको जानना चाहिए कि भारत ने इसराइल को कब रिकॉग्नाइज़ किया? सितंबर सत्रह उन्नीस सौ पचास में ही। लेकिन दोनों देशों ने एक दूसरे के यहाँ जो एम्बेसीज ओपन की वो है 1992 में, यानी कि फुल डिप्लोमेटिक रिलेशंस दोनों देशों के बीच 1992 में स्टैब्लिश हुए। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। और क्योंकि इसराइल जो है अभी चर्चा में चल रहा है गाज़ा के साथ, जो गाज़ा पट्टी में जो हो रहा है सब कुछ, ठीक है, तो इसलिए आपको इसराइल के बारे में जानना ज़रूरी है। और इसराइल में भारत का एम्बेसडर कौन है? संजीव सिंगला। और ये याद रखिएगा कि 1992 में भारत और इसराइल ने जो है फुल डिप्लोमेटिक रिलेशंस अपने स्थापित किए। Who has become the eighth bowler in the world to take 500 or more wickets in test cricket? Test cricket में 500 या अधिक विकेट लेने वाले दुनिया के आठवें गेंदबाज कौन बन गए हैं? सही आंसर ऑप्शन ए है नाथन लियोन। देखिए ऑस्ट्रेलिया के ऑफ स्पिनर हैं नाथन लियोन, ये एट्थ बॉलर बन गए हैं ओवरऑल और फोर्थ स्पिनर बन गए हैं जिन्होंने 500 या इससे ज़्यादा टेस्ट विकेट्स लिए हैं। तो पाकिस्तान के खिलाफ चल रहे टेस्ट मैच में इन्होंने पाकिस्तान के फ़हीम अशरफ को जो है लेग बिफोर विकेट किया और इसी के साथ इन्होंने एक कीर्तिमान हासिल किया है। अब इनके 501 विकेट हो गए एक सौ तेईस मैच में और ये ऑस्ट्रेलिया के थर्ड लीडिंग विकेट टेकर भी बन गए हैं। इनसे आगे केवल शेन वॉर्न और ग्लेन मैकग्रा हैं। अच्छा, ये टोटल सेवन बॉलर्स हैं, फास्ट बॉलर्स भी हैं, स्पिनर्स भी हैं, जिन्होंने 500 से ज़्यादा विकेट लिए हैं। तो इसमें अनिल कुंबले चौथे नंबर पर हैं, पहले नंबर पर मुथैया मुरलीधरन है।
Who flagged off India's first winter scientific expedition to the Arctic from New Delhi? नई दिल्ली से आर्कटिक के लिए भारत के पहले शीतकालीन वैज्ञानिक अभियान को किसने हरी झंडी दिखाई? सही आंसर ऑप्शन ए है किरण रिजिजू। आपको जानना चाहिए कि union minister ministry of earth sciences Kiren Rijiju, इन्होंने इंडिया के फर्स्ट विंटर साइंटिफिक एक्सपीडिशन जो कि आर्कटिक में होने वाला है, इसे हरी झंडी दिखाई है न्यू दिल्ली से। आपको बता दें जो Indian scientific expedition to Arctic है ये विंटर के महीने में होने वाला है, विंटर सीजन में नवंबर से मार्च तक। और इसमें जो रिसर्चर्स हैं वो यूनिक साइंटिफिक ऑब्जर्वेशंस कंडक्ट करेंगे पोलर नाइट्स के दौरान, जब कोई भी सनलाइट नहीं रहती है 24 घंटे और सब ज़ीरो टेम्परेचर हो जाता है। साल 2008 से ही इंडिया आर्कटिक में अपना रिसर्च बेस ऑपरेट करता है जिसका नाम है हिमाद्री। एक्चुअली ये हिमाद्री जो है ये नॉर्वे में आता है। एक यहाँ पर जगह है नी एलेसुंड स्वालबार्ड, ठीक है। तो यहाँ पर ये भारत ने अपना रिसर्च बेस खोला हुआ है। तो जनरली जो रिसर्च एक्टिविटीज़ होती हैं समर के टाइम पर होती हैं, अप्रैल से अक्टूबर तक। तो पहली बार भारत जो है विंटर के टाइम ये एक्सपीडिशन लॉन्च किया है नवंबर से मार्च के लिए। Indian scientific expeditions to the earth's pole यानी कि आर्कटिक एंड अंटार्कटिक, इन्हें पेसर स्कीम के तहत, पेसर स्कीम मतलब पोलर एंड क्रायोस्फीयर स्कीम जो कि मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस की है, इसके तहत लॉन्च किया गया। और इसमें national centre for polar and ocean research जो कि गोवा में है, इसका भी सहयोग रहता है। Which state bagged first position in para Khelo India games? Para Khelo India games में किस राज्य ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है? सही आंसर ऑप्शन बी है हरियाणा, या खेलो इंडिया पैरा गेम्स या पैरा खेलो इंडिया गेम्स। वैसे खेलो इंडिया पैरा गेम्स ज़्यादा सही है, यही नाम भी है इसका, सही कर देंगे इसको PDF में। देखिए union sports minister Anurag Singh Thakur, इन्होंने पैरा खेलो इंडिया गेम्स की जो है क्लोजिंग सेरेमनी अनाउंस की है न्यू दिल्ली में। और हरियाणा इसमें टॉप पोजीशन पर आया 105 मेडल्स के साथ, 40 गोल्ड, उनतालीस सिल्वर और 26 ब्रॉन्ज मेडल्स जीते हैं। दूसरे नंबर पर उत्तर प्रदेश रहा है बासठ मेडल्स के साथ, तमिलनाडु तीसरे नंबर पर रहा है। अब उत्तर प्रदेश का जिसका एग्जाम है आगे आने वाले, तो याद रखिएगा उत्तर प्रदेश दूसरे पोजीशन पर रहा है। ऐसे ही हरियाणा का किसी का एग्ज़ाम है, उत्तराखंड का है या फिर मध्य प्रदेश, बिहार, जो भी अपने अपने स्टेट्स का देख लीजिएगा, ठीक है। लिस्ट आप इस तरह की, अब आप Current Affairs में जो है अब प्रो हो चुके हैं, ठीक है। मैं क्योंकि मैं आपको इस तरह की चीज़ें बताता रहता हूँ वीडियो में कि आपको किन चीज़ों को खुद से देखना है। कोई इंडेक्स हम देखते हैं, कोई रैंकिंग, अब नीति आयोग ने जो अभी हमने रैंकिंग देखी थी फास्ट मूवर्स, अचीवर्स, है ना, तो उसमें तीन तीन राज्य थे। तो इसमें आपको अपने आप अपने राज्य देखना है कि हमारा राज्य किस उसमें आ रहा है, किस कैटेगरी में आ रहा है।
अच्छा, इस गेम्स में जो है एशियन रिकॉर्ड भी तोड़ा गया। प्रणव सुरमा जो कि हरियाणा से हैं, इन्होंने एशियन पैरा गेम्स में ये रिकॉर्ड बनाया है और एशियन रिकॉर्ड को तोड़ा है। तो इन्होंने क्लब थ्रो में जो है 33.54 मीटर्स का क्लब थ्रो किया है, ठीक है। इससे पहले ये जो रिकॉर्ड था ये धर्मवीर के नाम था 31.09 मीटर का। आपको बता दें इस ये जो खेलो इंडिया पैरा गेम्स थे ये 10 दिसंबर को शुरुआत हुई थी इनकी और 1450 पैरा एथलीट्स ने इसमें पार्टिसिपेट किया है पूरे देश भर से। How many targets of nationally determined contribution did India achieve well ahead of the time? Bharat ने राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान एनडीसी के कितने लक्ष्यों को समय से पहले हासिल किया? सही आंसर ऑप्शन ए है टू। देखिए, आप सभी जानते हैं कि Bharat United Nations Framework Convention on Climate Change यानी कि U N F triple C और इसका जो पेरिस एग्रीमेंट रहा है इसकी एक पार्टी है, यानी कि इससे संबद्ध है। और इसीलिए भारत ने अपने अपना पहला नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन यानी कि एन डी सी 2015 में जो है सबमिट भी किया था। और इसके तहत भारत ने दो टारगेट रखे थे और उन्हें अचीव कर लिया है टाइम से पहले। पहला तो ये था कि हम अपनी जो एमिशन इंटेंसिटी है ऑफ our GDP इसको तैंतीस से पैंतीस प्रतिशत तक कम कर लेंगे 2030 तक फ्रॉम 2005 लेवल। दूसरा था कि 40% cumulative electric power installed capacity from non fossil fuel based energy resources by 2030, ठीक है। और दोनों ही टाइम दोनों ही टारगेट हमने जो है समय से पहले अचीव कर लिए हैं। अब हमारे यहाँ जो non fossil fuel based energy resources से जो हमारी कैपेसिटी है इलेक्ट्रिक कैपेसिटी वो 186.46 मेगावाट है, जो कि 43.81% है total cumulative electric power installed capacity की, ठीक है। टारगेट इतना रखा था 40%, हो कितना गया है 43.81%। वहीं जो एमिशन इंटेंसिटी है वो भी 33% तक रिड्यूस हुई है। आपको जाना चाहिए अगस्त 2022 में भारत ने अपना ये एनडीसी को जो है अपडेट भी किया था, जिसमें कि जो ये एमिशन रिडक्शन टारगेट है इसको 45% कर दिया गया था। और वहीं जो non fossil fuels based energy resources से प्राप्त इलेक्ट्रिसिटी है उसको 50% कर दिया था। What is the issue price fixed by the RBI for the Sovereign Gold Bond Scheme Series 3 for the fiscal year 2023-24? वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड योजना श्रृंखला तीन का आरबीआई द्वारा निर्धारित निर्गम मूल्य क्या है? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन बी है छः हज़ार एक सौ निन्यानवे रुपीज़ पर ग्राम। देखिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने sovereign gold bond scheme series three जो कि फिस्कल ईयर 2023-2024 के लिए जारी की गई है, इसे अनाउंस कर दिया है और 18 से 22 दिसंबर तक ये ओपन है और इसकी जो सेटलमेंट डेट है ये 28 दिसंबर रहने वाली है। आरबीआई ने अनाउंस किया है कि जो इशू प्राइस है इसके लिए ये छः हज़ार एक सौ निन्यानवे रुपये पर ग्राम रहेगा।
आपको बता दें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ कंसल्टेशन में आरबीआई जो है ये रेट डिसाइड करती है और पचास रुपये पर ग्राम का डिस्काउंट भी दिया जाएगा यदि इन्वेस्टर्स ऑनलाइन अप्लाई करते हैं और पेमेंट भी जो है डिजिटल मोड से देते हैं, यानी कि उनके लिए छः हज़ार एक सौ उनचास रुपये पर ग्राम जो है वैल्यू रहने वाली है। आपको बता दें sovereign gold bond scheme government of India ने नवंबर 2015 में लॉन्च किया था अंडर गोल्ड मोनेटाइजेशन स्कीम। और आपको बता दें ये गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ होती हैं dominated denominated in grams of golds, और ये सब्सिट्यूट है, आप फिजिकल गोल्ड जो है रखने के बजाय इस तरह से गोल्ड रख सकते हैं सिक्योरिटी के तौर पर, ठीक है। अब इसमें है investors purchase these bonds at the issue price using cash and receive cash upon maturity when the bonds are redeemed, ठीक है। तो अभी आपने ये बॉन्ड खरीद लिए, मान लीजिए एक ग्राम खरीदा छः हज़ार एक सौ निन्यानवे में, ठीक है। अच्छा, फिर इसमें इंटरेस्ट लगता रहेगा, फिर आगे जब ये मैच्योर हो जाएंगे तब आपको कैश के तौर पर ही ये वापस मिल जाएगा। तो इसमें फ़ायदा ये होता है, अभी सोने का जो रेट है और गोल्ड का, और बाद में जो गोल्ड का रेट है उसके हिसाब से आपको मिलेगा। अभी तो आप मान लीजिए कम में लगा रहे हैं, ठीक है, कम चल रहा है सोने का रेट, फिर आठ साल बाद दस साल बाद तो ठीक है वो ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है कि कम हो जाए, ठीक है, तो आप लॉस में जाएंगे, तो ये भी इसमें रहता है। अच्छा, इसमें जो मिनिमम इन्वेस्टमेंट है इस बॉन्ड में ये वन ग्राम की रहती है, मिनिमम वन ग्राम तो आपको इशू कराना पड़ेगा, और मैक्सिमम लिमिट रहती है फोर के जी की इंडिविजुअल्स के लिए। जो टेन्योर रहता है इसका आठ साल का रहता है, ठीक है। इसमें आप प्री मैच्योर रिडेम्पशन भी करा सकते हैं फिफ्थ ईयर के बाद। इसमें 2.5% इंटरेस्ट भी जो है मिलता है, जो कि हाफ ईयरली जो है नॉमिनल वैल्यू ऑफ बॉन्ड पर मिलता है, मतलब 2.5% इंटरेस्ट पर ईयर मिलता है, जो कि पेबल होता है हाफ ईयरली। और ये बॉन्ड्स आप डीमैट अकाउंट में जो है अपना रख सकते हैं। और रिडेम्पशन के टाइम जो इन्वेस्टर है उसको जो प्रीवेलिंग प्राइस है गोल्ड का वो दिया जाता है। एलिजिबल कौन है? जो रेजिडेंट हैं भारत के, ठीक है, मतलब जो फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999 के तहत एलिजिबल हैं इन बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करने के लिए। साथ ही आपको जानना चाहिए कि central board of directors of reserve bank of India की 605वीं मीटिंग हाल ही में एकता नगर केवड़िया गुजरात में हुई है, under the chairmanship of Shaktikanta Das, जो कि गवर्नर हैं आरबीआई के। As per the latest global status report on road safety 2023, what is the annual number of road traffic deaths? सड़क सुरक्षा पर नवीनतम वैश्विक स्थिति रिपोर्ट 2023 के अनुसार सड़क यातायात से होने वाली मौतों की वार्षिक संख्या क्या है? सही आंसर ऑप्शन डी है 1.19 मिलियन पर ईयर।
देखिए, हाल ही में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने एक रिपोर्ट जारी की है जिसका टाइटल है the global status report on road safety 2023। ये इस तरह की रिपोर्ट का फिफ्थ एडिशन है। 2009 से ही डब्ल्यू एच ओ इसको लॉन्च कर रहा है। इसमें बताया गया जो रोड ट्रैफिक डेथ्स हैं पूरे वर्ल्ड वाइड, इनमें पाँच प्रतिशत की जो है पाँच प्रतिशत की कमी देखने के लिए मिली है 2010 से 2021 के बीच में, ठीक है। और अब कितनी है, 1.19 मिलियन जो है एनुअली जो है लोग इस तरह से मर रहे हैं रोड ट्रैफिक से। 108 यूएन मेंबर नेशंस ने जो है रोड ट्रैफिक डेथ्स में जो है ड्रॉप रिपोर्ट किया है, यानी कि कमी आई है। भारत में इंक्रीज़ देखने को मिला है, 15% का इंक्रीज़ देखने को मिला है रोड ट्रैफिक के कारण जो डेथ्स होती हैं। जहां 2010 में 1.34 लाख डेथ्स हुई थी, वहीं 2021 में 1.54 लाख हुई हैं। 28% जो ग्लोबल रोड ट्रैफिक डेथ्स हैं ये साउथ ईस्ट एशिया रीजन में हुई हैं, 25% वेस्टर्न पैसिफिक रीजन में, 19% अफ्रीकन रीजन में, 12% अमेरिकाज में, 11% ईस्टर्न मेडिटेरेनियन रीजन में एंड 5% यूरोपियन रीजन में। 53% of all road traffic fatalities, fatalities का मतलब होता है मतलब जो मृत्यु होती है, ठीक है। कोई किसी किसी बीमारी की अगर आप कहें कि फैटेलिटी रेट क्या है, मतलब उस बीमारी से मरने वाला मरने वालों की संख्या का रेट क्या है, फैटेलिटी ये होता है। तो 53% of all road traffic fatalities are vulnerable road users, यानी कि जो स्वाभाविक है, जैसे पेडेस्ट्रियन है, जो पैदल चलने वाले हैं, सबसे ज़्यादा इनकी डेथ होती है। Three two and three wheelers हैं, साइकिलिस्ट हैं, माइक्रो मोबिलिटी डिवाइस वाले हैं। 10 ऐसे देश हैं जिन्होंने जो है रोड ट्रैफिक डेथ में 50% से ज़्यादा का रिडक्शन जो है किया है। और केवल 6 कंट्रीज़ ऐसी हैं जिन्होंने speeding, drunk driving, use of motorcycle, helmets, seat belt, child restraints, इनसे संबंधित जो है कानून अपनाए हैं या फिर बेस्ट प्रैक्टिसेस अपनाई हैं। वहीं 140 कंट्रीज़ ऐसी हैं जिन्होंने जिनके पास इस तरह के लॉ हैं, लेकिन सब सब इनके लिए नहीं, सब रिस्क फैक्टर्स के लिए नहीं, कुछ रिस्क फैक्टर्स के लिए। जैसे किसी के पास सीट बेल्ट से संबंधित हैं, किसी के पास स्पीडिंग से संबंधित हैं, किसी के यहाँ ड्रंक ड्राइविंग से संबंधित हैं। L I C cards, Mastercard and which bank have collaborated to launch an exclusive co-branded credit card? L I C card, Mastercard और किस बैंक ने एक विशेष सह ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया? सही आंसर ऑप्शन डी है I D F C first bank. देखिए I D F C first bank, L I C cards and Mastercards, इन्होंने मिलकर को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है। ये टू वेरिएंट्स में L I C classic and L I C select. बाकी आप जानते हैं I D F C first bank के बारे में, M D and C O V Vaidyanathan है, हेडक्वार्टर्स मुंबई महाराष्ट्र में है और टैगलाइन है ऑलवेज you first. और यहाँ पर एक कमेंट भी आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, शुभांगी शर्मा है हमारे साथ जुड़ी रही काफ़ी टाइम, और एस बी आई पी ओ में इनका सिलेक्शन भी हुआ है, ठीक है, Current Affairs फॉलो करती थी, तो इनको बहुत बहुत बधाई। ये मैं आपको इसलिए दिखाता हूँ ताकि क्योंकि आप, आप लोग डेली इन्वेस्ट कर रहे हैं हमारे साथ वीडियोस में ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव मिनट्स तो मिनट्स तो आपके अंदर भी ये कॉन्फिडेंस आ सके, ठीक है, कि आप सही प्लेटफॉर्म पर है। ये मैं इसलिए शेयर कर रहा हूँ। कभी कभी बच्चों के मन में आता है ना कि Current Affairs पूछे भी जाते हैं या बच्चे सिलेक्शन ले भी रहे हैं, इसलिए मैं ये सब शेयर करता हूँ आपके साथ। हमारे यूट्यूब चैनल पर भी देखेंगे आप, मैं कम्युनिटीज़ पर डालता रहता हूँ ताकि आपके अंदर कॉन्फिडेंस आए कि हाँ, यहाँ से पढ़ के जो है बच्चे अच्छा स्कोर कर रहे हैं। Who from India was recently elected to the governing council of the International Institute for the Unification of Private Law, यानी कि यूएनआई ड्रॉइट। हाल ही में भारत से किसे International Institute for the Unification of Private Law की गवर्निंग काउंसिल के लिए चुना गया? सही आंसर ऑप्शन डी है उमा शेखर। देखिए, भारत की उमा शेखर हाल ही में Rome based International Institute for the Unification of Private Law इसी गवर्निंग काउंसिल में इलेक्ट हुई हैं। 45 वोट्स इन्हें मिले हैं आउट ऑफ 59 वोट्स, और भारत इस बॉडी का मेंबर रहने वाला है 2024 से 28 तक। जो यूनिड्रॉइट है ये एक इंडिपेंडेंट इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि कई तरह के legal issues including studying needs and methods of modernising commercial and private laws से संबंधित से मैटर से डील करती है। Which country has commenced the operations of world's first fourth generation nuclear reactor? किस देश ने दुनिया के पहले चौथी पीढ़ी के परमाणु रिएक्टर का संचालन शुरू किया? सही आंसर ऑप्शन बी चाइना है। देखिए, चाइना ने 200 मेगावाट का एक high temperature gas cooled reactor plant को जो है चालू किया है, जो कि वर्ल्ड का first fourth generation nuclear reactor है। कहाँ पर लॉन्च किया गया? सैंडोंग, चाइना में। चाइना से संबंधित एक और Current Affairs जानेगा, Beijing based land space technology, ये एक स्टार्टअप है। इसने जो है Zhuque two Y three carrier rocket को छोड़ा है जिकुआन सैटेलाइट लॉन्च सेंटर से, और इसी तरह ये फर्स्ट मीथेन पावर्ड रॉकेट जो है लॉन्च करने वाला देश भी बन गया है। तो ये पहला मीथेन पावर्ड रॉकेट है ज़ूक्यू टू। असाइनमेंट क्वेश्चन में हमने देखा था, यहाँ पर भी देख लिया है। जो मीथेन लिक्विड ऑक्सीजन रॉकेट होते हैं ये लेस पोल्यूटिंग होते हैं, सेफर होते हैं, चीपर होते हैं। Who has been named men's International Tennis Federation World Champion 2023? पुरुष अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ विश्व चैंपियन 2023 किसे नामित किया गया? सही आंसर ऑप्शन डी है नोवाक जोकोविच। सर्बिया के टेनिस प्लेयर नोवाक जोकोविच, इन्हें men's International Tennis Federation World Champion 2023 नामित किया गया है और आठवीं बार है जब इन्हें इस तरह के सम्मान के लिए नामित किया गया। बेलारूसी टेनिस प्लेयर आरीना सबलेंका, इनको भी विमेंस आईटीएफ वर्ल्ड चैंपियन नामित किया गया है और पहली बार ये इस सम्मान को पाई हैं।
जो आईटीएफ है, जो आईटीएफ वर्ल्ड चैम्पियंस अवार्ड है, ये टेनिस प्लेयर्स को सम्मानित करता है जो है पूरे साल भर जिन्होंने काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस की है उनके लिए। राजीव राम और जो सैलिसबरी, इन्होंने मेंस डबल्स में ये सम्मान प्राप्त किया। वहीं विमेंस डबल्स सम्मान प्राप्त किया है Storm Hunter and Elise Mertens ने। Who have become the first Asian man to be inducted into the International Tennis, uh, International Tennis Hall of Fame? अंतर्राष्ट्रीय टेनिस हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाले पहले एशियाई पुरुष कौन बन गए हैं? सही आंसर ऑप्शन ए है विजय अमृतराज एंड लिएंडर पेस। देखिए Indian tennis legends Vijay Amritraj और लिएंडर पेस, इन्होंने इतिहास रच दिया है। ये फर्स्ट एशियन मैन बने हैं जिन्हें international tennis hall of fame में शामिल किया गया है और इस तरह से भारत 28वां देश बन गया है जो कि international tennis hall of fame में अब जो है रिप्रेजेंटेशन देता है। लिएंडर पेस की अगर हम बात करें, 18 टाइम ग्रैंड स्लैम चैंपियन है डबल्स में और मिक्स डबल्स में, और इन्हें प्लेयर कैटेगरी में जो है यहाँ पर चुना गया है प्लेयर कैटेगरी के लिए। विजय अमृतराज को कंट्रीब्यूटर कैटेगरी के लिए चुना गया है। आपको बता दें लिएंडर पेस ने ओलंपिक्स ब्रॉन्ज भी जीता है सिंगल्स में 1996 में। Who has been re-elected as the president of Egypt? मिस्र के राष्ट्रपति के रूप में किसे पुनः चुना गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है अब्देल फताह अल सीसी। आपको जाना चाहिए इजिप्ट के प्रेसिडेंट अब्देल फताह अल सीसी ये तीसरी बार मिडिल ईस्ट के इस मोस्ट पॉपुलर नेशन यानी कि इजिप्ट की बागडोर संभालेंगे। तो तीसरी बार इन्हें फिर से प्रेसिडेंट चुना गया है। आपको बता दें मिस्टर सीसी एक रिटायर्ड मिलिट्री ऑफिसर हैं और ये इजिप्ट के सिक्स्थ एंड करंट प्रेसिडेंट हैं 2014 से ही। आपको ये भी जानना चाहिए कि इजिप्ट के जो प्रेसिडेंट होते हैं इनका जो ऑफिस है या फिर ऑफिशियल रेजिडेंस है ये है हेलियोपोलिस पैलेस जो कि राजधानी कायरो में है। इजिप्ट के बारे में आप जानते हैं, कैपिटल जैसा मैंने आपको बताया कायरो है और करेंसी है Egyptian pound. Which country won 2023 men's FIH hockey junior world cup? 2023 पुरुष एफआईएच हॉकी जूनियर विश्व कप किस देश ने जीता? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी जर्मनी। आपको जाना चाहिए 2023 men's FIH hockey junior world cup ये थर्टींथ एडिशन था इस बायनियल मेंस हॉकी टूर्नामेंट का। अंडर 21 जो है जूनियर वर्ल्ड कप है ना, यानी कि under 21 field hockey world championship होती है ये, इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन द्वारा इसे ऑर्गेनाइज किया जाता है। और इस बार 2023 में ये Malaysia national hockey stadium Kuala Lumpur Malaysia में हुआ है। जर्मनी ने सातवीं बार खिताब जीता, फाइनल में फ्रांस को 2-1 से हराया। वहीं ब्रॉन्ज मेडल के लिए जो मैच हुआ उसमें स्पेन ने भारत को 3-1 से हराया। आपको जाना चाहिए साल की शुरुआत में men's FIH hockey world cup 2023 भी हुआ था, इसमें इसे भी जर्मनी ने जीता था। ठीक है, ये इन्होंने तीसरी बार जीता था वर्ल्ड कप बेल्जियम को हराकर।
Which country won 2023 ACC under 19 Asia Cup? Cricket की बात हो रही है, 2023 ACC under 19 Asia cup किस देश ने जीता? सही आंसर ऑप्शन सी है बांग्लादेश। देखिए 2023 ACC under 19 Asia cup ये टेंथ एडिशन था इस अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप का, एशिया कप का, जो कि एक लिमिटेड ओवर्स क्रिकेट टूर्नामेंट है जिसमें कि आठ अंडर 19 टीम्स पार्टिसिपेट करती हैं। तो एशियन क्रिकेट काउंसिल यानी कि एसीसी, इसके जो फाइव फुल मेंबर्स हैं Afghanistan, Bangladesh, India, Pakistan and Sri Lanka, इन्होंने तो पार्टिसिपेट किया ही है। इनके अलावा नेपाल, यूनाइटेड अरब अमीरात और जापान ने भी पार्टिसिपेट किया। ये टूर्नामेंट यूएई, यूनाइटेड अरब अमीरात में हुआ है। आपको बता दें अंडर 19 एशिया कप टाइटल जीता है बांग्लादेश ने, इनका पहला टाइटल है। फाइनल में इन्होंने यूनाइटेड अरब अमीरात को एक सौ पचानवे रन से हराया है। और यहाँ पर जो इंडियन टीम थी इसकी कप्तानी उदय प्रताप सहारन ने की है। भारत सेमीफाइनल में हार गया था, बांग्लादेश ने ही हराया था। Which state has become second largest economy in India? कौन सा राज्य भारत की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा उत्तर प्रदेश। देखिए Uttar Pradesh second largest economy बन गया है भारत की और ये जो रिपोर्ट आई है ये क्रिएटिव ग्राफिक्स की फॉर्म में है और सेंसेक्स एंड सीएलएस यानी कि क्रेडिट लायोनेस सिक्योरिटीज़ एशिया पर बेस्ड है। आपको बता दें महाराष्ट्र जो है सबसे ज़्यादा जो है कंट्री में जीडीपी शेयर है। जीडीपी शेयर कितना है महाराष्ट्र का? 15.7%। ठीक है, तो कंट्री की टोटल जीडीपी में सबसे ज़्यादा शेयर किसका है? महाराष्ट्र का, यानी कि लार्जेस्ट इकोनॉमी महाराष्ट्र की है। अब दूसरे नंबर पर उत्तर प्रदेश आ गया 9.2% के साथ। साथ ही उत्तर प्रदेश ने एक लंबी छलांग लगाई है ease of doing business rankings में, फोर्टीन्थ पोजीशन पर सेकंड पोजीशन में आ गया है भारत में। When is the good governance week celebrated? सुशासन सप्ताह कब मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन ए है नाइनटीन्थ दिसंबर टू ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर। देखिए यूनियन मिनिस्टर डॉक्टर जितेंद्र सिंह, इन्होंने गुड गवर्नेंस वीक यानी कि सुशासन सप्ताह को इनोग्रेट किया है, जो कि उनतीस दिसंबर 2023 से 25 दिसंबर 2023 तक सेलिब्रेट किया जा रहा है। और ये लगातार तीसरा साल है जब हम गुड गवर्नेंस वीक को सेलिब्रेट कर रहे हैं। पूरे हफ्ते ये चलता है। इसे ऑर्गेनाइज करता है department of administrative reforms and public grievances, government of India. Twenty fifth सितंबर को ये एंड होता है गुड गवर्नेंस वीक, क्योंकि ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर को हम गुड गवर्नेंस डे मनाते हैं। और ये किस उपलक्ष्य में मनाते हैं? क्योंकि जो हमारे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं लेट अटल बिहारी वाजपेयी, इनकी बर्थ एनिवर्सरी होती है।
Recently the government of India signed a loan agreement of 250 million US dollar with which institution for industrial corridor development. हाल ही में भारत सरकार ने औद्योगिक गलियारा विकास के लिए किस संस्था के साथ 250 मिलियन यूएस डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन सी है एशियन डेवलपमेंट बैंक। देखिए government of India and Asian Development Bank ने 250 मिलियन यूएस डॉलर का पॉलिसी बेस्ड लोन जो है साइन किया है that will continue support to industrial corridor development to make manufacturing more competitive, strengthen national supply chains and links with regional and global value chains and create more and better jobs. Government of India ने एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ 37 बिलियन जापानीज येन यानी कि 250 मिलियन यूएस डॉलर लोन को भी साइन किया है that will continue financing the construction of the 82 kilometre Delhi Meerut regional rapid transit system corridor. The RBI has imposed a monetary penalty of what amount on the Manmandir Cooperative Bank Limited, Vita, Maharashtra? RBI ने Manmandir cooperative bank limited Vita Maharashtra पर कितनी राशि का मौद्रिक जुर्माना लगाया है? सही आंसर ऑप्शन सी है थ्री लाख रुपीस। देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने तीन लाख रुपए का जुर्माना लगाया है the Manmandir cooperative bank limited Vita Maharashtra पर, क्योंकि इन्होंने आरबीआई की जो डायरेक्शंस है केवाईसी से संबंधित उनका अनुपालन नहीं किया है। साथ ही maintenance of deposit accounts primary urban cooperative banks इससे संबंधित जो डायरेक्शंस रहे उनको भी माना नहीं है। आरबीआई ने एक लाख रुपए का मौद्रिक जुर्माना लगाया है Contai cooperative bank limited district Purba Medinipur West Bengal पर। इसने भी केवाईसी डायरेक्शंस 2016 का अनुपालन नहीं किया। आरबीआई ने एक लाख रुपए का मौद्रिक जुर्माना लगाया है Sarvodaya cooperative bank limited Mumbai पर, क्योंकि इन्होंने सुपरवाइजरी एक्शन फ्रेमवर्क पर जो डायरेक्शन है आरबीआई की उनका अनुपालन नहीं किया। आरबीआई ने एक लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है सन्मित्र सहकारी बैंक लिमिटेड पुणे पर। इन्होंने maintenance of deposit accounts primary urban cooperative banks पर जो दिशा निर्देश हैं उनका पालन नहीं किया। वहीं आरबीआई ने दो लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है लखवाड़ नागरिक सहकारी bank limited Lakhwar district Mehsana Gujarat पर। Which two entities recently signed a memorandum of understanding for an MTech course in systems and control engineering? हाल ही में किन दो संस्थाओं ने सिस्टम्स एंड कंट्रोल इंजीनियरिंग में एमटेक पाठ्यक्रम के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन सी है Indian Navy and IIT Bombay. देखिए एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया गया है इंडियन नेवी और आईआईटी बॉम्बे के बीच में न्यू दिल्ली में for MTech course in systems and control engineering. तो इस एमओयू के जरिए जो नेवल पर्सनल हैं जो पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स करना चाहते हैं वो 2024 से कर सकते हैं सिस्टम्स एंड कंट्रोल इंजीनियरिंग में। इससे क्या होगा, जो भी ऑटोमेशन रिक्वायरमेंट्स हैं नेवल प्लेटफॉर्म्स पर, ठीक है, तो उसको भी जानने के लिए मिला मिलेगा इस कोर्स से।
What is the growth percentage of gross direct tax collections for the financial year 2023-24? वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए सकल प्रत्यक्ष कर संग्रह का वृद्धि प्रतिशत क्या है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है 17.01%। देखिए जो डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन रहा है फाइनेंशियल ईयर 2023-24 के लिए, इसमें बताया कि जो नेट कलेक्शन रहा वो 13,70,388 करोड़ का रहा है। अगर हम इसे कंपेयर करें फिस्कल 2022-23 से, तब ये 11,35,754 करोड़ का रहा था, यानी कि बीस दशमलव छः छः, ट्वेंटी पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट का इंक्रीज देखने के लिए मिला है। वहीं अगर हम gross collection of direct taxes की बात करें फिस्कल 2023-24 की, तो ये 15,95,639 करोड़ रुपए रहा और पिछले फाइनेंशियल ईयर में ये 13,63,649 करोड़ रुपए रहा था, यानी कि 17.01% का इंक्रीज देखने के लिए मिला है। टोटल एडवांस टैक्स कलेक्शंस की अगर हम बात करें फिस्कल 2023-24 की, तो ये 6,25,249 करोड़ रहा है और पिछले फाइनेंशियल ईयर में ये 5,21,302 करोड़ रुपए रहा था, यानी कि 19.94% की वृद्धि देखने के लिए मिली है। साथ ही आपको जानना चाहिए जो यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यानी कि यूपीआई ट्रांजैक्शंस हैं, जहां ये फिस्कल ईयर 2017-18 में 92 करोड़ हुआ करते थे, वहीं 2022-23 में 8,375 करोड़ पर पहुंच गए, यानी कि जो कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट रहा है वो 147% का रहा है वॉल्यूम वाइज। वहीं अगर हम वैल्यू वाइज देखें तो 1 लाख करोड़ जो है एक, एक लाख करोड़ रुपए रहती थी 2017-18 में, वहीं ये बढ़कर अब 2022-23 में 139 लाख करोड़ रुपए पहुंच गई, यानी कि जो कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट है वो 168% है। In which state is the Kakrapar atomic power project situated? Kakrapar परमाणु ऊर्जा परियोजना किस राज्य में स्थित है? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन ए गुजरात है। देखिए हाल ही में इंडिया का जो सेकेंड होम बिल्ट यानी कि स्वदेशी 700 मेगावाट का न्यूक्लियर पावर रिएक्टर है ककरापार गुजरात में, इसने अपनी फर्स्ट क्रिटिकलिटी को अचीव कर लिया, यानी कि यहाँ पर जो है जो कंट्रोल्ड फिशन रिएक्शन है वो स्टार्ट हो चुकी है। अब धीरे धीरे ये इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करना शुरू कर देगा। जो ये यूनिट 4 शुरू की गई है Kakrapar atomic power project unit 4, ठीक है। आपको बता दें 16 indigenous pressurised heavy water reactors 700 megawatt each ये बनाए जा रहे हैं और उनमें ये जो है दूसरा है, ठीक है। और ये जो, जो ये प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर्स हैं ये नेचुरल यूरेनियम को यूज़ कर रहे हैं फ्यूल के लिए और हैवी वाटर को कूलेंट एंड मॉडरेटर के लिए। जो ये ककरापार एटॉमिक पावर प्रोजेक्ट 3 है एंड 4 है, 700 मेगावाट के हैं दोनों ही, ये भी ककरापार में है यानी कि सूरत डिस्ट्रिक्ट गुजरात में, और इनसे पहले K P S one and two तो ऑलरेडी एग्जिस्ट कर ही रहे हैं। Presently N P C I L 23 reactors Bharat में ऑपरेट कर रहा है, जिनकी टोटल कैपेसिटी 7480 मेगावाट की है, ठीक है। और 9 यूनिट्स हैं इसमें including this K A P P four with capacity of 7500 megawatt.
और इनके अतिरिक्त 10 मोर रिएक्टर्स जिनकी कैपेसिटी 7000 मेगावाट की होने वाली है, ये प्री प्रोजेक्ट एक्टिविटीज़ में शामिल हैं, दो हज़ार इकतीस बत्तीस तक चालू हो जाएंगे। According to SBI report, when will women voters in India surpass male voters? SBI की रिपोर्ट के मुताबिक भारत में महिला मतदाता कब पुरुष मतदाताओं से आगे निकल जाएंगी? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन बी है from the 2029 general elections onwards. आपको जाना चाहिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो इकोनॉमिक रिसर्च डिपार्टमेंट है, इन्होंने एक रिपोर्ट जारी की है जिसका टाइटल है women empowerment and Ladli Behna December 23। इसमें कहा गया है कि दो हज़ार उनतीस के जनरल इलेक्शंस होंगे उसमें वुमेन वोटर्स जो है मेल वोटर्स को सरपास कर जाएंगी। दो हज़ार उनतीस से जो विमेन वोटर्स हैं वो 37 करोड़ रहेंगी और मैन वोटर्स 36 करोड़ के आसपास रहेंगे। इसमें बताया गया है कि दो हज़ार सैंतालीस में जो विमेंस वोटर्स टर्नआउट है ये 55% रहने वाला है और मेंस वोटर का जो टर्नआउट है ये 45% होने वाला है। टर्नआउट मतलब जो वोट देने जा रही हैं। 2019 लोकसभा इलेक्शन में मैं देखा कि जो फीमेल वोटर टर्नआउट रेट था ये मेल से ज़्यादा था, ठीक है। विमेन वोटर्स का जो टर्नआउट था वो 67.18% था, वहीं मेल्स का 67.01% था। फिलहाल जो सेवेंटीथ लोकसभा है इसमें 15% मेंबर्स जो हैं महिलाएं हैं और जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज हैं यहाँ पर ये एवरेज नाइन नाइन परसेंट है। Which payment company has launched India's first self-hosted payments orchestration platform named Flowise? किस भुगतान कंपनी ने फ्लोवाइज नाम से भारत का पहला स्व-होस्टेड भुगतान ऑर्केस्ट्रेशन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? सही आंसर ऑप्शन डी है कैश फ्री पेमेंट्स। देखिए कैश फ्री ने एक अपना नया प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है पेमेंट ऑर्केस्ट्रेशन के लिए। ऑर्केस्ट्रेशन मतलब होता है अलग अलग तरह की जो चीज़ें हैं, ठीक है, उनको एक ही चीज़ में शामिल कर देना, एक ही ग्रुप में उनको डाल देना। तो इसका नाम है फ्लोवाइज। अब इससे जो इंडियन बिजनेसेस हैं वो अलग अलग पेमेंट सिस्टम्स को केवल एक ही स्टेप में जो है एक्सेस कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं। साथ ही आपको जाना चाहिए रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड आरआईएल और डीबीएस बैंक इंडिया ने कोलेबरेट किया है to establish a financing programme customised to the requirements of the compressed bio project initiated by RIL. तो इस तरह की चीज़ों में ना आप इतना ही देखा करें, ये नहीं आप कैश फ्री पेमेंट्स का हेडक्वार्टर्स, एमडीसीयू ये सब पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो ये फालतू की चीज़ें होती हैं, केवल उनका पढ़िए जो आपके पास काम के हैं। जैसे बैंक्स के आपने पढ़ लिए, कोई बहुत महत्वपूर्ण संस्था है उसके पढ़ लिए। जरूरी नहीं है कि हर बार कोई कंपनी आएगी आप हर बार उसके M D C O headquarters पढ़ेंगे। ये तो चीज़ें आपका बर्डन बढ़ाती हैं।
चलिए इससे पहले आगे बढ़ेंगे, आगे भी और क्वेश्चन है, पहले देख लेते हैं M P P C S pre 2023 हुआ है 17 दिसंबर को। इसमें कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए, कुछ Current Affairs से संबंधित है, कुछ Current Affairs प्लस स्टैटिक है। जैसे ये who declare the year 2024 as international year of camelids, तो आंसर इसका ऑप्शन ए है यूएन। दूसरा क्वेश्चन पूछा था which among the following is a recent scientific mission of ISRO for comprehensive study of sun, तो Aditya L one. National Green Tribunal NGT headquarters कहाँ पर है, चर्चा में रहता है इसलिए स्टैटिक हो गया, करंट प्लस स्टैटिक न्यू दिल्ली में है। और Governor of the Year award at the Central Banking Awards 2023 was conferred upon the Governor of the Central Bank which country? ठीक है, तो गवर्नर ऑफ द ईयर किस कंट्री के सेंट्रल बैंक के गवर्नर को दिया गया, तो सही आंसर क्या है, इंडिया। और Central Bank of the Year कौन सा था, यूक्रेन का था, तो ये याद रखिएगा। और भी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे आने वाले सेशंस में। Which bank in partnership with IIT Kanpur launched India's first fully integrated school of sustainability? IIT Kanpur के साथ साझेदारी में किस बैंक ने भारत का पहला पूर्णतः एकीकृत स्कूल ऑफ सस्टेनेबिलिटी लॉन्च किया? सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, कोटक महिंद्रा बैंक। देखिए Indian Institute of Technology Kanpur and Kotak Mahindra Bank ने कोटक स्कूल ऑफ सस्टेनेबिलिटी, जो कि इंडिया का first full integrated school of sustainability है, इसे लॉन्च किया आईआईटी कानपुर में। कोटक महिंद्रा बैंक की बात करते हैं, MD and C Ashok Vaswani होने वाले हैं, 1 जनवरी से ही अपना पदभार संभालेंगे। हेडक्वार्टर्स मुंबई महाराष्ट्र है, टैगलाइन है let's make money simple. The world's deepest and largest underground laboratory became operational in which country? विश्व की सबसे गहरी और सबसे बड़ी भूमिगत प्रयोगशाला किस देश में चालू हुई? सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा, चाइना। देखिए इस तरह के जो क्वेश्चन आ रहे हैं ना, ये एग्जाम में देखे जा रहे हैं, बहुत पूछे जा रहे हैं। जो ये इंटरनेशनल साइंस एंड टेक्नोलॉजी संबंधित होते हैं ना, स्पेस से संबंधित या फिर इस तरह के साइंस एंड टेक्नोलॉजी से संबंधित, ये काफ़ी पूछे जाते हैं एग्जाम में, तो इन पर नज़र रखिएगा अपनी। देखिए वर्ल्ड की deepest and largest underground laboratory ये चाइना में ऑपरेशनल हो गई है। 2400 मीटर डीप ये फिजिक्स लेबोरेटरी है जो कि साउथ वेस्ट चाइना के सिचुआन प्रोविंस में है। वहीं आपको जाना चाहिए चाइना ने हाल ही में एक top secret military spy satellite Yaogan 41 को भी लॉन्च किया है अपने लॉन्ग मार्च 5 लॉन्चर से, और इससे ये इंडो पैसिफिक को मॉनिटर करेगा। How many Indian Armed Forces officers awarded Golden Owl for outstanding performance at Defence Services Command and Staff College in Sri Lanka? Sri Lanka में Defence Services Command and Staff College में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए कितने भारतीय सशस्त्र बल अधिकारियों को गोल्डन आउल से सम्मानित किया जाएगा, किया गया है? सही आंसर ऑप्शन बी है 3।
देखिए, तीन इंडियन आर्म फोर्सेस ऑफिसर्स जो कि श्रीलंका में स्थित defence services command and staff college में कमांड एंड स्टाफ कोर्स में एनरोल थे, इन्हें गोल्डन आउल से सम्मानित किया गया है इनकी आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस के लिए। ये जो defence services command and staff college का जो एक कोर्स है ये सीनियर ऑफिसर्स के लिए रहता है, जिससे कि उन्हें लीडरशिप रोल के लिए तैयार किया जा सके। और श्रीलंका के प्रेसिडेंट हैं रानिल विक्रमसिंघे, इन्होंने ये अवार्ड दिया है wing commander Sumit Mahajan, major Rohit and lieutenant commander Sunny Sharma को। Out of total 44.46 crore loans sanctioned under Pradhan Mantri Mudra Yojana PMMY, how much percent have been sanctioned to women? प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत स्वीकृत कुल चवालीस दशमलव चार छः करोड़ ऋणों में से कितना प्रतिशत महिलाओं को स्वीकृत किया गया है? सही आंसर ऑप्शन सी है 69%। देखिए, 44.46 करोड़ लोन्स जो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत दिए गए हैं उनमें से 30.64 करोड़ यानी कि 69% ये महिलाओं को जो है दिए गए हैं। आपको जानना चाहिए यहाँ पर प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के बारे में, ये 8 अप्रैल 2015 को लॉन्च की गई थी, जिसके तहत कोलेट्रल फ्री इंस्टीट्यूशनल क्रेडिट दिया जाता है स्मॉल एंड माइक्रो एंटरप्राइजेस को। 10 लाख रुपए तक का क्रेडिट में दिया जाता है जो मेंबर लेंडिंग इंस्टीट्यूशंस हैं, यानी कि schedule commercial banks, regional rural banks, non banking financial companies and micro finance institution के द्वारा। और तीन तरह के लोन है इसमें, शिशु है यानी कि पचास हज़ार रुपये तक का लोन, किशोर है यानी कि पचास हज़ार से पाँच लाख रुपये तक का लोन, और तरुण है पाँच लाख से दस लाख रुपये तक का लोन। इसी तरह का एक और जानेगा कि स्टैंड अप इंडिया के तहत 2.09 लाख लोन्स जो सैंक्शन हुए उनमें से 1.77 लाख यानी कि 84% ये महिला एंटरप्रेन्योर्स को सैंक्शन किए गए हैं। ये महत्वपूर्ण करंट अफेयर है जो इसको हल्के में मत लीजिएगा, ये पूछे जाते हैं क्योंकि हाल ही में जो है पार्लियामेंट में बताया गया है ये आंकड़े मंत्री द्वारा। आपको बता दीजिए जो स्टैंड अप इंडिया स्कीम है इसे 5 अप्रैल 2016 को लॉन्च किया गया था ताकि महिलाएं और एस सी एस टी जो लोग हैं उनमें एंटरप्रेन्योरशिप की भावना को प्रमोट किया जा सके, उनको लोन्स दिया जा सके ताकि वो ग्रीनफील्ड एंटरप्राइजेज सेटअप कर सके। तो जब ये स्कीम लॉन्च की गई तब पूछा भी जाता था, ऑप्शंस में आता था कि स्टैंड अप इंडिया किससे संबंधित है, महिलाओं से, एससी से या एसटी से या फिर ऑल ऑफ the above, तो आंसर होता था ऑल ऑफ the above. साथ ही आपको जानना चाहिए हाल ही में अटल पेंशन योजना के तहत जो टोटल एनरोलमेंट है ये 6 करोड़ का आंकड़ा पार कर चुके हैं और इस फिस्कल ईयर में तो 79 लाख जो है नए एनरोलमेंट हुए हैं। आप सभी जानते हैं अटल पेंशन योजना के तहत जो सब्सक्राइबर है उसको 1000 से 5000 रुपये तक की मंथली पेंशन मिलती है 60 साल के जब हो जाते हैं, उसके कंट्रीब्यूशन पर जो है डिपेंड करता है। और इस स्कीम को 9 मई 2015 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा लॉन्च किया गया ताकि ओल्ड एज इनकम सिक्योरिटी दी जा सके इंडियन सिटीजन्स को।
खास करके जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर से संबंधित हैं, अनप्रिविलेज्ड हैं, पुअर हैं। Which state won 2023-24 Vijay Hazare trophy? 2023-24 Vijay Hazare trophy किस राज्य ने जीती? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है हरियाणा। आपको जानना चाहिए जो 2023-24 सत्र का विजय हजारे ट्रॉफी टूर्नामेंट हुआ है, ये थर्टी फर्स्ट एडिशन रहा इस विजय ट्रॉफी विजय हजारे ट्रॉफी का, जो कि एक annual list A cricket tournament है इंडिया में, और 38 टीम्स ने इसमें पार्टिसिपेट किया है। आपको बता दें फाइनल में हरियाणा ने राजस्थान को 30 रन से हराकर अपना पहला विजय हजारे ट्रॉफी टाइटल जीता है। कुछ और डोमेस्टिक कंपटीशन देख लेते हैं जो हाल ही में कंक्लूड हुए हैं। रणजी ट्रॉफी 2023 सौराष्ट्र इसका विजयी हुआ। Irani cup 2023 rest of India ने ये टाइटल जीता। दुलीप ट्रॉफी 2023 साउथ जोन ने जीता। देवधर ट्रॉफी 2023 साउथ जोन ने ही जीता है। Name the Lok Sabha Secretary General who was granted a further extension in tenure for one year. Lok Sabha महासचिव का नाम बताइए जिनका कार्यकाल एक और वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है। ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है उत्पल कुमार सिंह। आपको जानना चाहिए कि लोकसभा सेक्रेटरी जनरल उत्पल कुमार सिंह, इन्हें एक और साल का एक्सटेंशन दिया गया है इनकी सर्विस के लिए। आपको बता दें मिस्टर सिंह 1986 बैच के आईएएस ऑफिसर हैं उत्तराखंड कैडर से और लोकसभा सेक्रेटरी जनरल बने थे 1 दिसंबर 2020 को। इन्हें दो साल का एक्सटेंशन दिया गया था 30 नवंबर 2021 को। वहीं आपको जाना चाहिए राज्यसभा के सेक्रेटरी जनरल हैं Pramod Chandra Modi. Who will chair the 12 member Major Dhyanchand Khel Ratna Arjuna Dronacharya award selection committee? 12 सदस्यीय मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अर्जुन द्रोणाचार्य पुरस्कार चयन समिति की अध्यक्षता कौन करेगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है अजय मानिकराव खानविलकर। आपको जाना चाहिए रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट जज जस्टिस अजय मानिकराव खानविलकर ये उस 12 सदस्यीय कमेटी की अध्यक्षता करेंगे जो मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अर्जुन अवार्ड और द्रोणाचार्य अवार्ड के जो विनर्स हैं उनको सेलेक्ट करेंगे। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड आप सभी जानते हैं हाईएस्ट स्पोर्टिंग ऑनर है हमारे देश का और एनुअली दिया जाता है ministry of youth affairs and sports government of India के द्वारा और इसमें जो कैश प्राइज मिलता है 25 लाख रुपीस मिलता है। द्रोणाचार्य अवार्ड की बात करें तो ये स्पोर्ट्स कोचिंग ऑनर है और इसमें कैश प्राइज दिया जाता है 15 लाख लाइफ टाइम कैटेगरी में, 10 लाख रेगुलर कैटेगरी में। वहीं अर्जुन अवार्ड की बात करें सेकंड हाईएस्ट स्पोर्टिंग ऑनर है हमारे देश का और इसमें 15 लाख रुपीस कैश प्राइज दिया जाता है।
Who has been awarded Jamnalal Bajaj Award 2023 for outstanding contribution in development and welfare of women and children? महिलाओं और बच्चों के विकास और कल्याण में उत्कृष्ट योगदान के लिए जमनालाल बजाज पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन भी रहेगा सुधा वर्गीस। देखिए supreme court chief justice D Y Chandrachud, इन्होंने forty fifth Jamnalal Bajaj award 2023 Malayali social worker Sudha Varghese को दिया है for outstanding contribution in development and welfare of women and children. इन्हें सिस्टर सुधा या साइकिल दीदी के नाम से भी जानते हैं और बिहार की जो मुशहर कम्युनिटी है उनके सोशल अपलिफ्टमेंट के लिए इनको इन्होंने काफ़ी सराहनीय कार्य किया है। अच्छा, पहले ये पढ़ें, इससे पहले आप ये लाइन जानेगा, 1938 में इस अवार्ड की स्थापना की गई थी और ये एनुअली फोर कैटेगरीज में दिया जाता है। तो एक कैटेगरी तो हमने ये देख ली, outstanding contribution in development and welfare of women and children, Sudha Varghese को दिया गया। दूसरी कैटेगरी है outstanding contribution in constructive work, ये Regi George and doctor Lalita Regi को दिया गया है। Outstanding, outstanding contribution in application of science and technology for rural development, ये रामालक्ष्मी दत्ता को दिया गया। Outstanding contribution in promoting Gandhian values outside India by individuals other than Indian citizens, ये राहा नवा कुमार को दिया गया है। Who won 2023 next generation ATP finals? 2023 next generation ATP finals किसने जीता? सही आंसर ऑप्शन सी है हमद मेद्जडोविक। आपको जाना चाहिए 2023 नेक्स्ट जनरेशन एटीपी फाइनल्स ये मेंस का एक टेनिस टूर्नामेंट रहा जो top 8 highest rank singles players हैं 2023 एटीपी टूर में और जिनकी एज 21 या उससे नीचे की है उनके बीच में ये टूर्नामेंट होता है। और आपको बता दें King Abdullah sports city Jeddah Saudi Arab में ये टूर्नामेंट हुआ है। इसे जीता है सर्बियन प्लेयर हमाद मेजदोविक ने और इन्होंने आर्थुर, आर्थुर फिल्स को हराया है। Which country received the highest amount of remittance inflows in the world in 2023 at 125 billion US dollar? 2023 में किस देश को दुनिया में सबसे अधिक 125 बिलियन अमेरिकी डॉलर का प्रेषण प्राप्त हुआ है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन ए है इंडिया। आपको जानना चाहिए वर्ल्ड बैंक ने माइग्रेशन एंड डेवलपमेंट ब्रीफ इस नाम से एक डॉक्यूमेंट जारी किया है जिसने बताया कि low and middle income countries जो हैं यहाँ पर रेमिटेंस फ्लो जो है ग्रो देखने के लिए मिला है। हालांकि स्लोअर पेस में मिला है, यानी कि गति थोड़ा धीरे रही है जो रेमिटेंस आया है, पर ग्रोथ जो है यहाँ पर हुई है और इनमें इंडिया टॉप पर रहा है। रेमिटेंस मतलब समझ रहे हैं, जैसे कोई बाहर चला जाता है ना कार्य करने सऊदी अरब या यूएई, फिर वहाँ से पैसा भेजता है अपनी फैमिली को भारत में, ठीक है, तो उसको बोलते हैं remittance.
आपको बता दें जो रेमिटेंस है low and middle income countries के लिए ये 2023 में 3.8% से ग्रो किया है। मतलब अगर कंपेयर करें 2022 से तो दो three point three point eight percent grow किया है और वैल्यू रही 669 बिलियन यूएस डॉलर की। साउथ एशिया में 7.2% इंक्रीज देखने को मिला है रेमिटेंसेज में। आपको बता दें भारत में 125 बिलियन यूएस डॉलर का रेमिटेंस प्राप्त हुआ है 2023 में। इंडिया का जो शेयर है साउथ एशियन रेमिटेंसेज में ये 66% पहुंच गया 2023 में, जबकि ये 2022 में 63% था। इंडिया के बाद रेमिटेंस प्राप्ति में दूसरे नंबर पर मैक्सिको है, फिर चाइना है, फिर फिलीपींस है और फिर इजिप्ट है। Which Indian national has been awarded Bhutan's prestigious National Order of Merit Gold Medal? किस भारतीय नागरिक को भूटान के प्रतिष्ठित National Order of Merit Gold Medal सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन डी है पूनम खेत्रपाल सिंह। देखिए डॉक्टर पूनम खेत्रपाल सिंह जो कि regional director W H O South East Asia हैं, इन्हें हाल ही में भूटान का प्रतिष्ठित National Order of Merit Gold Medal दिया गया है इनकी डिस्टिंग्विश्ड सर्विसेज के लिए। भूटान के जो किंग हैं जिग्मे खेसर नामग्येल वांगचुक, इन्होंने डॉक्टर खेत्रपाल सिंह को ये सम्मान दिया है। Where has the office cum training center of Bhaskaracharya National Institute for Space Applications and Geoinformatics been inaugurated? Bhaskaracharya राष्ट्रीय अंतरिक्ष अनुप्रयोग और भू सूचना विज्ञान संस्थान के कार्यालय सह प्रशिक्षण केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया? सही आंसर ऑप्शन सी है न्यू दिल्ली। आपको जाना चाहिए office cum training centre of Bhaskaracharya National Institute for Space Applications and Geo Informatics, इसकी ये पीएम गति शक्ति के लिए एक इंस्टीट्यूट है। इसको इनॉग्रेट किया गया है secretary department for promotion of industry and internal trade Rajesh Kumar Singh द्वारा न्यू दिल्ली में। आपको जाना चाहिए जो पीएम गति शक्ति प्रोग्राम है इसके लिए टेक्निकल पार्टनर है ये भास्कराचार्य इंस्टीट्यूट। बाकी प्राइम मिनिस्टर गति शक्ति आप सभी जानते हैं कि नेशनल मास्टर प्लान है मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी के लिए और 1.2 ट्रिलियन यूएस डॉलर का ये एक मेगा प्रोजेक्ट है, ठीक है, खास करके मैन्युफैक्चरिंग से संबंधित है। 15 अगस्त 2021 में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इस प्रोजेक्ट को अनाउंस किया था ताकि भारत में जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो बूस्ट हो सके। Exercise Astra Shakti 2023 took place in which state? Astra Shakti 2023 अभ्यास किस राज्य में हुआ है? सही आंसर ऑप्शन डी आंध्र प्रदेश है। आपको जाना चाहिए एक्सरसाइज अस्त्र शक्ति 2023 ये एयरफोर्स स्टेशन सूर्यलंका आंध्र प्रदेश में संपन्न हुआ। इसी एक्सरसाइज के दौरान इंडियन एयरफोर्स ने आकाश वेपन सिस्टम को भी जो है ट्राई किया है। साथ ही surface to air missile for assured retaliation यानी कि समर, इस एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम को भी टेस्ट फायर किया है और सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया गया है। इस Samar air defence missile system को पहली बार किया गया है और स्पीड रेंज रही two to two point five Mach. Akash weapon system आपको बता दें कि indigenously designed and developed system है, defence research and development organisation द्वारा इसको बनाया गया है।
वही हमने हाल ही में भी देखा था कि डीआरडीओ ने हाल ही में autonomous flying wing technology demonstrator इसका फ्लाइट ट्रायल किया है, जो कि एक indigenous high speed flying wing unmanned aerial vehicle है। और कहाँ पर टेस्ट किया गया? Aeronautical test range Chitradurga Karnataka में। आपको बता दें जो टेक्नोलॉजी डिमॉन्स्ट्रेटर है इसको डेवलप किया जा रहा है इंडिया के सिक्रेटिव स्टेल्थ कॉम्बैट ड्रोन जिसका नाम घातक है इसके लिए। What is the new gratuity limit notified by Life Insurance Corporation LIC for its agents? जीवन बीमा निगम द्वारा अपने एजेंटों के लिए अधिसूचित नई ग्रेच्युटी सीमा क्या है? सही आंसर ऑप्शन बी है थ्री लाख रुपीज़, माफ़ कीजिएगा ऑप्शन सी है फाइव लाख रुपीज़, इसको मैं सही कर दूंगा, माफ़ करना। देखिए लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन एलआईसी ने जो ग्रेच्युटी लिमिट है अपने एजेंट्स की उसको पाँच लाख रुपए कर दिया है, पहले तीन लाख रुपए थी। और ये किया गया है life insurance corporation of India agents regulation 2017 में जो अमेंडमेंट किए गए थे उसके द्वारा। ग्रेचुटी आप समझ रहे हैं, जैसे कोई कंपनी है उसमें कोई वर्कर है तो वो जैसे पाँच साल मिनिमम पाँच साल अगर कार्य कर लेता है उसके बाद या रिटायर हो जाता है या फिर कंपनी से रिज़ाइन कर देता है तो कंपनी उसको कुछ पैसा देती है, ठीक है, उसे बोलते हैं ग्रेचुइटी। पर मिनिमम पाँच साल होने चाहिए। तो वो ग्रेचुइटी जो है डिपेंड करती है उसकी लास्ट सैलरी वो कितनी ले रहा था, ठीक है, इन सब पर। हाँ, पाँच साल से पहले भी अगर मिल सकती है यदि एम्प्लॉय का एक्सीडेंट हो जाए या फिर और कोई दुर्घटना हो जाए, जो नॉमिनी है वो तो उस, उसको मिलता है। This regulation may be called the Life Insurance Corporation of India Agents Amendment Regulations 2023। आपको जाना चाहिए एलआईसी ने हाल ही में जो डिक्सन टेक्नोलॉजीज इंडिया लिमिटेड है इसमें अपनी जो पेड अप कैपिटल का परसेंटेज है उसको घटा दिया है, तीन परसेंट कर दिया है, पहले five point zero one two percent था। वहीं इंफीबीम एवेन्यूज़ लिमिटेड इन इसने forty nine percent equity stake हासिल किए हैं पिरामिड फिनटेक में, पच्चीस करोड़ रुपए इन्वेस्ट करके। The National Skill Development Corporation यानी कि NSDC has signed an MOU with which country to protect the rights of skilled Indian labourers. राष्ट्रीय कौशल विकास निगम ने कुशल भारतीय श्रमिकों के अधिकारों की रक्षा के लिए किस देश के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? सही आंसर ऑप्शन डी है सऊदी अरब। देखिए नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन इसने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है सऊदी अरब गवर्नमेंट के साथ, ताकि जो स्किल्ड लेबरर्स हैं जो भारत से सऊदी अरब में कार्य कर रहे हैं उनके जो राइट्स हैं, उनके जो अधिकार हैं, उनकी रक्षा की जा सके। आपको जाना चाहिए स्किल इंडिया मिशन ये लॉन्च किया गया था दो हज़ार पंद्रह में। देखिए जो दो हज़ार चौदह, पंद्रह, सोलह की स्कीम्स है ना जो लॉन्च की गई थी जब मोदी गवर्नमेंट आई थी, ठीक है, ये आज भी एग्जाम में पूछी जाती हैं, तो इनके आप जो ईयर है ना उनको याद रखिएगा, पंद्रह में, सोलह में, चौदह में कौन कौन सी लॉन्च हुई। Which disease has been added by the WHO, World Health Organization, to the list of neglected tropical disease NTDs? WHO ने किस बीमारी को उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग की सूची में रखा है? सही आंसर ऑप्शन बी है नोमा।
वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने हाल ही में अनाउंस किया है कि हमने नोमा यानी कि कैनक्रम ऑरिस या फिर गैंग्रीनियस स्टोमेटिटिस इसको नेगलेक्टेड ट्रॉपिकल डिजीज़ लिस्ट में ऐड किया है। नोमा आपको बता दें एक सीवियर गैंग्रीनियस डिजीज़ है माउथ एंड फेस की, जो कि कुपोषित जो यंग बच्चे हैं दो से छः साल तक के, उनको जो है अफेक्ट करती है और ऐसे लोग इलाकों में जहाँ पर काफ़ी पॉवर्टी देखने के लिए मिलती है। इसमें जो गम्स हैं उसका इन्फ्लेशन देखने के लिए मिलता है और अगर सही टाइम पर ट्रीट ना किया जाए तो ये फेशियल टिश्यूज़ एंड बोन्स को डिस्ट्रॉय कर देता है, इसमें डेथ भी हो सकती है और डिसफिगरमेंट भी इसमें देखने के लिए मिलता है। अच्छा, जो ये नेगलेक्टेड ट्रॉपिकल डिजीज़ हैं ये ज़्यादातर इस तरह की डिजीज़ हैं जो पॉवर्टी जैसे इलाकों में मिलती है, जैसे रेफ्यूजी कैंप हैं तो वहाँ पर गंदगी वगैरह भी रहती है, बेसिक एमिनिटीज़ नहीं रहती, साफ़ पानी नहीं मिलता, साफ़ खाना नहीं मिलता, तो इस तरह की जगह पर होती हैं ये। ठीक है, ट्वेंटी कंडीशंस ऐसी हैं जहाँ पर ट्रॉपिकल एरियाज़ में जहाँ पर ये डिजीज़ काफ़ी प्रेवलेंट हैं। Virus, bacteria, parasites, fungi, toxins, इन सब के कारण होती है। What is the cash amount given for Gaza Capital Business Book Prize 2023 winners? Gaza Capital Business Book Prize 2023 विजेताओं को दी जाने वाली नकद राशि कितनी है? सही आंसर ऑप्शन बी है फिफ्टीन लाख रुपीज़। देखिए, Gaza Capital Business Book Prize 2023 ये हाल ही में आ, दो बुक्स को दिया गया है, उनके ऑथर्स को दिया गया है जॉइंटली। तो पहली है Against All Odds the IT Story of India, इसे लिखा है क्रिश गोपाल कृष्णन एन दया सिंधु एंड कृष्णन नारायण ने। दूसरी है Winning Middle India the Story of India's New Age Entrepreneurs, इसे लिखा है टी एन हरि और बाला श्रीनिवासन ने। पंद्रह लाख का कैश प्राइस इसमें दिया जाता है। ठीक है, हर साल ये अवार्ड्स अनाउंस किए जाते हैं। Who topped Hurun India's list of top hundred under thirty? Hurun India की टॉप हंड्रेड अंडर थर्टी की सूची में कौन शीर्ष पर है? सही आंसर ऑप्शन बी है जेप्टो फाउंडर्स। देखिए, कैवल्य वोरा 21 साल के और आदित्य पालीचा 22 साल के, ये फाउंडर्स हैं क्विक कॉमर्स ऐप जेप्टो के और Hurun India top hundred under thirty list 2023 में ये टॉप पोजीशन पर रहे हैं। ये जो लिस्ट है ये हंड्रेड एंटरप्रेन्योर्स की लिस्ट है जिनकी एज तीस या उससे कम की है और जिन्होंने अपने फील्ड में जो है एक्सेप्शनल जो है कार्य किया है। अच्छा, इनके बाद फिर तीसरे नंबर पर नीलकंठ भानु प्रकाश हैं, बांजू इसके फाउंडर हैं ये। वहीं फोर्थ एंड फिफ्थ पोजीशन पर हैं राहुल रावत चौबीस साल के दिगंतरा के और अनिरुद्ध सिंगला पेपर के। वहीं अगर हम इसमें यंगेस्ट वुमन की बात करें तो देवांशी केजरीवाल हैं स्किलमेटिक्स की, सत्ताईस साल की।
What is the revised forecast for India's GDP growth in fiscal 2024 according to ICRA? ICRA के अनुसार फिस्कल 2024 में भारत की जीडीपी वृद्धि का संशोधित पूर्वानुमान क्या है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है 6.5%। देखिए आईसीआरए ने इंडिया का जो फिस्कल 2024 जीडीपी ग्रोथ है उसको फोरकास्ट 6.5% कर दिया है, पहले 6.2% बताया था। हालांकि ये फोरकास्ट जो हाल ही में आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी हुई है उससे तो कम ही है। उन्होंने जो रिकमेंड किया है उन्होंने बताया है कि सेवन परसेंट रहने वाला है, तो उससे तो कम ही है 6.5%। आपको बता दें आईसीआरए इसका हेडक्वार्टर्स गुरुग्राम में है और इसकी जो पेरेंट कंपनी है ये मूडीज़ है। 51.86% मेजोरिटी स्टेक है इसमें मूडी के। Which bank has launched industry first community banking program for diamond cohorts? किस बैंक ने डायमंड समूहों के लिए उद्योग का पहला सामुदायिक बैंकिंग कार्यक्रम शुरू किया? सही आंसर ऑप्शन सी है इंडसइंड बैंक। देखिए इंडसइंड बैंक ने इंडस सॉलिटायर प्रोग्राम जो कि एक कम्युनिटी बैंकिंग इनिशिएटिव है जो कि बेसिकली डायमंड इंडस्ट्री के लिए बनाया गया है, इसे लॉन्च किया है। तो इसमें कई तरह की सुविधा दे रहा है इंडसइंड बैंक, जैसे कि twenty four seven locker access, उसकी कुछ स्पेसिफिक ब्रांचेस पर add on family accounts, debit and credit cards that come with membership benefits at top tier hotels and etcetera. वही आपको जानना चाहिए कि मैक्स लाइफ इंश्योरेंस कंपनी ने smart total elite protection plan को लॉन्च किया है। बस इस तरह के करंट अफेयर में इतना ही जानना होता है आपको, ज़्यादा इसमें जाओगे। अच्छा ये वाला भी मैंने आपको ऐसे ही बता दिया ताकि क्वेश्चन का एक सार बन सके, ठीक है, इसकी भी जरूरत नहीं थी, केवल इतना IndusInd bank equals to Indus solitaire programme किसके लिए, डायमंड इंडस्ट्री के लिए, बस इतना पढ़ना होता है एग्जाम के लिए। Max Life insurance equals to smart total elite protection plan, बस इतना पढ़ना होता है, ठीक है। तो ये स्मार्ट तरीके से आप पढ़ें। अब मुझको तो आपको बताना है ना, तो मैं मुझे ये सब चीज़ें आपको बतानी पड़ेंगी, कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जिनकी डिटेल्स भी आपको बतानी पड़ेंगी। तो हम इस आगे भी क्वेश्चन है, हम पहले देख लेते हैं कुछ क्वेश्चन जो हाल ही में मध्य प्रदेश पीसीएस प्री में देखे गए। सभी एग्जाम्स के लिए ये महत्वपूर्ण रहते हैं जो क्वेश्चन होते हैं। अगर आप अभी तक 2 जनवरी से लेकर अभी तक के जितने भी पीसीएस के एग्ज़ाम हुए, उड़ीसा का पीसीएस एग्ज़ाम हुआ, जम्मू एंड कश्मीर का हुआ और उत्तर प्रदेश का हुआ था, ठीक है, और राजस्थान का हुआ, हरियाणा का हुआ, एमपी का हुआ, इनके अगर आप पेपर देखेंगे, Current Affairs देखेंगे, तो आपका अच्छा खासा जो है रिवाइज़ हो जाएगा पूरे साल का। और आपको ये भी जानने के लिए मिलेगा कि आप Current Affairs ठीक से पढ़ रहे हैं या नहीं पढ़ रहे हैं, या फिर आपने जो पढ़ा था वहाँ पर आपने क्या मिस किया, ठीक है। चलिए, where is the headquarters of amateur kabaddi federation of India located? अब आप में से 90 या 95% लोग इस चीज़, इस ऑर्गेनाइजेशन का नाम पहली बार सुन रहे होंगे, amateur kabaddi federation of India, ठीक है। तो एक नई चीज़ आपको देखने के लिए मिली है इसमें। तो इस तरह से अगर आप क्वेश्चन पेपर देखेंगे, चाहे आप बैंक की तैयारी कर रहे हो, एसएससी की तैयारी कर रहे हो, जीएस तो कॉमन ही रहता है ना, है ना। हाँ ये है कि सिविल सर्विस आईएएस के पेपर में जो जीएस आता है वो तो वो बिल्कुल ही थोड़ा अलग हो जाता है, ठीक है, उसमें डीप स्टडी की थोड़ी ज़रूरत पड़ती है।
वहाँ तक हमें नहीं जाना है, पर ये जो पीसीएस के पेपर होते हैं इन्हें आप ज़रूर देखा करें। चलिए इसका आंसर जयपुर है। From which year did the celebration of twenty first June as International Yoga Day begin? Answer is 2015, answer B, option B. From the following industrialist who is known as the steel man of India? ये भी जो है कई लोगों को नहीं मालूम होगा, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें आपको जानने के लिए मिलती हैं, इस तरह से आप देखा करें। Jamshed J Irani. Flipkart, Alibaba, Amazon are examples of, देखिए इतना प्यारा क्वेश्चन, तो सही आंसर होगा बी टू सी, ठीक है। अब ये आप खुद देखिएगा कि B to C, B to B, C to C, C to B क्या होते हैं, ठीक है। शार्क टैंक इंडिया में काफ़ी चर्चा में रहते थे ना, एक वो बताते थे कि हमारा बिजनेस बी टू सी है या बी टू बी है, इस तरह से। Kesavananda Bharati verdict is available in how many languages? Kesavananda Bharati फैसला अब कितनी भाषाओं में उपलब्ध है? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा टेन। मैं इसको मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी में रखूँगा इस क्वेश्चन को, ठीक है। आने वाले किसी ना किसी एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा आपको, और क्या देखने के लिए मिला ये भी मैं आपको बताऊंगा। देखिए केशवानंद भारती वर्डिक्ट ने जो है हमारे संविधान में एक गोल्डन रूल जो है लिखा है, इस तरह से आप समझ सकते हैं, क्योंकि इसने डिफाइन किया कि जो बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन है, ठीक है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, उसको अमेंड नहीं कर सकती पार्लियामेंट। कुछ ऐसे बेसिक स्ट्रक्चर हैं उन्हें आप जो है अमेंड नहीं कर सकते, उनकी पावर आपके पास नहीं है। तो अब ये जो वर्डिक्ट है ये अब दस भारतीय भाषाओं में उपलब्ध है सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट में। ऐसा हाल ही में जो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं उन्होंने ये बात कही है। और पचास साल ही पूरे हो रहे हैं इस जजमेंट के, क्योंकि नाइनटीन सेवेंटी थ्री का ही जजमेंट है। अब ये देखिए किन किन लैंग्वेजेस में, हिंदी, तेलुगु, तमिल, उड़िया, मलयालम, गुजराती, कन्नड़, बंगाली, असमीस एंड मराठी। अब क्वेश्चन ये बनेगा कि हाल ही में केशवानंद भारती वर्डिक्ट को दस इंडियन लैंग्वेजेस में Available कराया गया है और इनमें से कौन सी लैंग्वेज में ये Available नहीं है। तो ये दस लैंग्वेज आपको याद करनी है कि कौन कौन सी लैंग्वेज में Available हुआ है, ठीक है। ये मेरे वर्ड्स याद रखिएगा। इसलिए मैं आपको कहता हूँ आप जो PDF कोर्स वाले हैं वो केवल PDF ही देख रहे हैं। पहले हमारे जो वीडियोज़ होती थी ना, इसमें दो हज़ार तक व्यूज़ आ जाते थे, दो ढाई हज़ार तक व्यूज़ आते थे, क्योंकि तब हमारा PDF कोर्स नहीं था। अब जब से PDF कोर्स हमने ओपन किया है तो एस्पिरेंट्स को फ़ायदा तो हो रहा है, क्योंकि बार बार वीडियो खोलना ये तो टाइम कंज्यूमिंग होता है, मतलब बार बार एक बार तो देखेंगे सही है, पर PDF से फिर आपको पता ही है फ़ायदा भी है, है ना। तो अब जो PDF वाले एस्पिरेंट्स हैं वो वीडियोस देखना बंद कर दिए। अब जो मैं आपको मुंह से बोलकर कुछ ऐसी बातें बताता हूँ, बारीकी चीज़ें बताता हूँ कि इनको ध्यान रखिएगा, वो लोग कैच नहीं कर पाते और एग्ज़ाम में क्वेश्चन वो गलत करके आ रहे हैं। कई बार देखा बैंक के एग्ज़ाम में, ठीक है। तो ऐसा ना करें, वीडियोस भी देखें और पीडीएफ्स भी पढ़ें, तभी आप जो है पूरा फ़ायदा ले सकते हैं इस चीज़ का।
अब जब से PDF कोर्स शुरू किया है तब से व्यूज़ कम हो गए हैं, क्योंकि एस्पिरेंट्स ने जो है PDF कोर्स ले लिए, अब वो केवल PDF पर ही डिपेंडेंट है, वीडियो की ज़रूरत नहीं समझते हैं। आपको जाना चाहिए Kesavananda Bharati and others versus state of Kerala. कई बार ये पूछा जाता है कि केशवानंदा भारती वर्सेस क्या, किसके साथ ये केस था, तो state of Kerala, state of Punjab, state of Haryana, ठीक है। ऐसा कोई एग्जाम नहीं है जहाँ पर इंडियन पॉलिटी का क्वेश्चन आया और केशवानंदा भारती से संबंधित क्वेश्चन ना पूछा गया हो, कभी ना कभी पूछा ही गया है, चाहे एसएससी ले लो, चाहे किसी भी स्टेट के पीसीएस की एग्जाम की बात कर लो आप। तो Kesavananda Bharati versus state of Kerala, जिसे केशवानंदा भारती जजमेंट कहते हैं, 24 अप्रैल 1973 की ये बात है। इसे फंडामेंटल राइट्स केस भी कहते हैं। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस केस को फंडामेंटल राइट केस कहते हैं। तो इसमें सुप्रीम कोर्ट ने जो है 13 जज बेंच थी ये, ठीक है, 13 जजेस की बेंच थी जिन्होंने 7-6 की मेजोरिटी से वर्डिक्ट दिया था और कहा था कि जो पार्लियामेंट है वो कुछ बेसिक स्ट्रक्चर्स हैं, ठीक है, उनको जो है अमेंड नहीं कर सकती, ठीक है। आपके पास पावर है अमेंड करने की, पर आप कुछ बेसिक स्ट्रक्चर्स हैं उनको आप अमेंड नहीं कर सकते, उनको आप टच नहीं कर सकते। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें, अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को आप शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। Thank you guys.